ये पॉडकास्ट के बाद में ऐसा होगा कि बहुत सारे न्यूमरोलॉजिस्ट हैं ना, मेरे को बिल्कुल नफरत की नज़रों से देखेंगे कि यार पोल पट्टी खोल दी numerology के बारे में।
छः नंबर मेरा फेवरेट नंबर है सर, लग्जरी।
छः छः नंबर आज की तारीख में कलयुग में सबका फेवरेट नंबर है भैया। छः नंबर यानी पैसा, जैसे कि तेरह नंबर आ जाता है, ये हम लोग ने मूवीज़ में ज़्यादातर हमने देखा है। तेरह को जितना हमने इंपॉर्टेंस दिया है कि भाई बिल्डिंग में तेरह फ्लोर नहीं रहेगा, तो चार और नौ अगर हम देखेंगे numerology के हिसाब से तो हम इन्हें एकदम पावरफुल नंबर की कैटेगरी में नहीं डालते हैं। पावरफुल नंबर की कैटेगरी में हम डालते हैं एक, तीन, पाँच और छः। तो बॉलीवुड में अगर हम देखेंगे तो Ajay Devgn है, है ना, D E V G U N gun आता है, तो उन्होंने यू निकाल दिया है, D E V G N कर दिया है। Suniel Shetty है, तो S U N I L आता है, उन्होंने ई और ऐड कर दिया है। Ayushmann Khurrana है, उन्होंने डबल एन और खुराना में डबल आर डाल दिया है। नाम पावरफुल हो जाता है तो कहीं ना कहीं आपको एक सपोर्ट मिल जाता है वो चीज़ का।
मोबाइल numbers का अभी जो सेंसेशन चला हुआ है कि numbers बहुत इम्पैक्ट कर रहे हैं, जैसे बैंक अकाउंट नंबर ये होना चाहिए, एग्जैक्टली कैसे वर्क करता है या 2024 में अगर देखा जाए तो shani ka saal है आठ नंबर के हिसाब से।
बिल्कुल बिल्कुल 2024 सबके लिए हार्ड वर्किंग है, और जो 2024 में हार्ड वर्क नहीं कर रहा है तो कहीं ना कहीं उसके लिए प्रॉब्लम होगा।
जैसे मैंने आपको कंसल्ट किया तो मुझे कैसे पता चलेगा ये मेरे लिए वर्क कर रहा है? नमस्ते दोस्तों, welcome back to Kamlesh Barariya conversations. आज हमारे साथ है Dr. Sacheenkumar Rai, जो एक न्यूमेरोलॉजिस्ट और वास्तु expert हैं। आज हमने डिस्कस किया है numerology के ऊपर बहुत सारे डिफरेंट एस्पेक्ट्स और पर्सपेक्टिव, numbers कैसे इम्पैक्ट करते हैं अपनी लाइफ में, कैसे हम उनको अपनी फेवर में कर सकते हैं, नाम और नंबर कैसे हमारी लाइफ में पॉजिटिव चेंजेस ला सकते हैं, और ये numbers 1, 3, 5 और 6 के क्या राज हैं, ये इन डेप्थ में इन्होंने बताया है। कैरियर और बिजनेस के लिए कौन से नंबर फेवरेबल है, हमें कौन से कैरियर में जाना चाहिए या बिजनेस करना चाहिए, फाइनेंशियल ग्रोथ के लिए कौन से numbers हमारे फेवर में होने चाहिए। और सबसे इम्पोर्टेंट मुझे जो बहुत ही इंटरेस्टिंग लगा, जब भी हम बर्थ लेते हैं तो हमारे पास तो कोई चॉइस है नहीं, जो numbers हैं वो है, तो हम कैसे अपने आप को ये numbers के साथ जोड़कर हमारी लाइफ को कैसे नेक्स्ट लेवल पे इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा और इंटरेस्टिंग पॉडकास्ट हुआ है, तो स्टार्ट करते हैं। 3 2 1। नमस्ते दोस्तों, welcome back to Kamlesh Barariya conversations. आज हमारे साथ है Dr. Sacheenkumar Rai, जो numerology स्पेशलिस्ट हैं। इनके साथ बहुत सारी चर्चा करनी है क्योंकि numbers लाइफ में हमेशा जन्म लेने से लेके सुबह उठने से हर जगह पे आपको numbers की ज़रूरत पड़ती है। तो सर welcome.
अरे नमस्कार कमलेश भाई, thank you जो आपने आपके पॉडकास्ट में बुलाया है।
नमस्ते सर।
बहुत ही अच्छा लग रहा है, बिल्कुल बहुत ही पॉजिटिव एटमॉस्फेयर है और बिल्कुल Numerology के बारे में हम बात करेंगे। और ज़्यादातर ये पॉडकास्ट के बाद में ऐसा होगा कि बहुत सारे न्यूमरोलॉजिस्ट हैं ना, मेरे को बिल्कुल नफरत की नज़रों से देखेंगे कि यार पोल पट्टी खोल दी Numerology के बारे में।
ऐसा मत बोलिए सर। <laughs>
नहीं, जो भी है Numerology से रिलेटेड बहुत सारे मिथ्स हैं, बहुत सारी लोगों ने नेगेटिव चीज़ें क्रिएट की है Numerology के बारे में। तो कोशिश करूँगा कि जो भी नेगेटिविटी है लोगों के दिमाग में अबाउट Numerology, वो मैं क्लियर कहीं ना कहीं आपके पॉडकास्ट के माध्यम से कर लूँ।
यस सर, welcome sir. मेरा पहला क्वेश्चन है, ये वैदिक एस्ट्रोलॉजी है और Numerology, ये दोनों में डिफरेंस है या फिर कनेक्शन है या कैसे, या हैंड टू हैंड चलता है, कैसे चलता है?
नहीं, देखिए क्या हो जाता है, हमारे जितने भी ऋषि मुनि थे ना, उन लोगों ने जो शास्त्र बनाए हैं वो अलग-अलग शास्त्र हैं। जैसे ज्योतिष शास्त्र अलग बनाया है, वास्तुशास्त्र अलग बनाया है, Numerology अगर हम लोग देखेंगे तो वैदिक Numerology हम ज़्यादातर बोलते हैं, वो अलग-अलग ही बनाया है। इन लोगों का इंटरकनेक्शन कंपैरेटिवली कम है। अगर इंटरकनेक्शन होता तो कहीं ना कहीं हमें शास्त्र में दिखता। जैसे जैसे हम आगे बढ़ते गए वैसे वैसे कहीं ना कहीं उसको कंबाइन करके एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश की गई कि भाई कैसा है, तो कहीं ना कहीं ये पॉजिटिव गया और कहीं ना कहीं इसका कुछ रिजल्ट नहीं आया। तो अगर हम लोग Numerology में देखें तो Numerology और एस्ट्रोलॉजी में प्लैनेट के अलावा यानी ग्रह के अलावा ऐसा कोई स्पेसिफिक कॉम्बिनेशन नहीं है। तो अगर हम देखेंगे दोनों ही अलग-अलग अपने सेपरेट में अलग-अलग शास्त्र है।
यानी आपका बोलना है कि ज्योतिष शास्त्र को भी बताना है और Numerology, दोनों का कॉम्बिनेशन लेके अपने बेनिफिट में यूज़ करें।
देखिए वो तो डिपेंड है। जैसे मैंने कहा कि ज्योतिष शास्त्र अपने आप में एक बड़ा शास्त्र है, Numerology अपने आप में एक बड़ा शास्त्र है, बस दोनों में थोड़ा बहुत अंतर आ जाता है चीज़ों से रिलेटेड।
ओके, तो यानी दोनों अपने अपनी जगह पे सही है,
बिल्कुल, अगर हम लोग देखें शास्त्र ही है ना, अपनी अपनी जगह पे सही है। जैसे कि हम एस्ट्रोलॉजी आ जाती है, Numerology आ जाती है, टैरो आ जाता है, वास्तु आ जाता है, सबके अपने अपने अलग अलग शास्त्र हैं, अपने अपने रूल्स हैं। कोई एक दूसरे के काम में दखल अंदाजी नहीं देते हैं, अपना अपना काम अपने अपने तरीके से करते हैं। तो वो है। हाँ, अगर आप कोई चीज़ में एक्सपर्ट हैं तो आप दोनों को कंबाइन करके उसको आप उसका रिजल्ट आप बोल सकते हैं, किसी को रेमेडीज आप दे सकते हैं, तो उसके लिए काम आता है। पर हमारे शास्त्रों में दोनों का कोई इंटरलिंक्ड ऐसा कुछ भी
कुछ भी नहीं। ओके, और Numerology में क्या क्या अलग अलग तरीके से होता है या फिर एक ही सिस्टम है या कैसे है इसका?
देखिए, Numerology अगर हम लोग देखेंगे तो हर किसी का अपना अपना क्लेम होता है, हर कोई अलग-अलग मेथड से बताते हैं कि भाई हमारा जो Numerology या जो मैंने सीखी है वो अच्छी है। जैसे कि वैदिक Numerology के बारे में बताते हैं कि भाई वेद से आई है तो हमारा जो Numerology मेथड वो अलग है। उसके अलावा अगर, अगर हम देखेंगे तो चैल्डियन की आ जाती है। चैल्डियन अगर हम लोग देखेंगे तो ये कहीं ना कहीं बेबीलोन जो एक सिविलाइजेशन था वहाँ से कहीं ना कहीं से आती है। उसके बाद में हम देखेंगे कबाला आ जाता है। कबाला अगर हम देखेंगे तो हिब्रू कल्चर से आया है। उसके बाद में हम देखेंगे पाइथागोरियन है ना, पाइथागोरियन जो है हम लोग ने स्कूल में पाइथागोरियन जो थियरम्स उसमें आते हैं तो वो, वो कहीं ना कहीं आया है।
हाँ,
वो कहीं ना कहीं हम देखेंगे तो ग्रीक मेथड से आया, ग्रीक से आया है। तो इसी प्रकार चाइनीज़ अगर हम लोग देखेंगे तो loshu grid आ जाता है। तो Numerology में ये अलग अलग मेथड्स हैं। अब कोई बोलता है कि वैदिक Numerology बहुत अच्छा है, कोई बोलता है कि भाई हमारा पाइथागोरियन बहुत अच्छा है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। ज़्यादातर अगर हम लोग देखेंगे मार्केट में या ज़्यादा जो चलन में है वो chaldean numerology है, वो ज़्यादा चलन में है और 80 टू 90 परसेंट जो न्यूमरोलॉजिस्ट होते हैं वो उसी को फॉलो करते हैं। तो आप कोई भी मेथड को फॉलो कीजिए, पर जैसे मैंने कहा कि जो चलन में है वो chaldean numerology ज़्यादातर चलन में है।
तो आप भी उस, उसको ही पकड़ के बेस उसको ही पकड़ते हैं।
बिल्कुल, मैंने अभी तक तो chaldean numerology को ही पकड़ के मैंने अभी तक चला है और जहाँ तक उसके रिजल्ट आते हैं, मैं ये नहीं बोलूँगा कि बाकी के रिजल्ट नहीं आते हैं, पर हाँ, क्योंकि मैं chaldean numerology ही को ही ज़्यादा फॉलो करता हूँ इसके लिए।
ओके, तो सर इसमें नंबर वाइज रहता है, कैसे रहता है मूलांक और ये सब? मैंने बहुत कुछ पढ़ा लेकिन मुझे समझा नहीं, तो आप अच्छे से मुझे भी समझाओ और दर्शकों को भी समझाओ कि क्या होता है एग्जैक्टली।
<laughs> देखिए, बिल्कुल Numerology जो है वो अगर हम देखेंगे it is very simple कि भैया नंबर होते हैं, एक से लेकर नौ नंबर तक होते हैं, एक नौ के बाद में नंबर रिपीट होते हैं, ज़ीरो की कोई आइडेंटिटी नहीं है तो हम लोग ज़ीरो नहीं लेते हैं, तो एक से लेकर नौ नंबर होते हैं। अब जो एक से लेकर नौ नंबर होते हैं उनको अपना अपना हम बोल सकते हैं कि उनकी पर्सनैलिटी होती है या उनका बिहेवियर होता है। तो एक से लेकर एक नंबर का अलग होता है, दो नंबर का अलग होता है, वो हिसाब से। अब यहाँ पे हम आ जाते हैं कि भाई मूलांक और भाग्यांक क्या होता है। मूलांक यानी कि आपकी डेट ऑफ बर्थ, जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो आपकी डेट ऑफ बर्थ आ जाती है। जैसे किसी का एक है, दो है, वो आ जाती है। किसी की रिपीट होती है, रिपीट का मतलब ये हो जाता है कि किसी के तेरह है तो एक और तीन आ जाती है। तो हम एक और तीन को हम तेरह नहीं लेते, एक और तीन को हम one plus three is equal to four, चार आ जाता है।
four,
अब समझ लीजिए कि किसी का पच्चीस है तो two plus five is equal to seven, यानी कुल मिला के हम सिंगल नंबर है वो तो आ गया एक से लेके नौ, बाकी अगर डबल नंबर है तो हम लोग डबल नंबर जो है वो हम लोग उसको प्लस कर लेते हैं, ना सिंगल डिजिट में हम लोग उसको लेके आते हैं। तो इस प्रकार से हमारा जो है मूलांक होता है, मूल यानी हमारा बेस मूलांक।
ओके,
भाग्यांक जो होता है वो हमारी पूरी की पूरी जो डेट ऑफ बर्थ होती है उसको हम कैलकुलेट करते हैं, वो आपका भाग्यांक आ जाता है। अब उदाहरण के तौर पे एक सिंपल नंबर मैं ले लेता हूँ, जैसे कि किसी की फर्स्ट जनवरी 2002 में वो पैदा हुआ, तो फर्स्ट जनवरी ने एक आ जाता है, जनवरी एक आ जाता है, यानी एक प्लस एक दो आ जाता है, 2002 यानी कि प्लस टू आ जाता है, यानी फोर हो जाता है, अगेन क्योंकि टू आ जाता है, है ना, तो छः आ जाता है। तो टोटल यानी कि उनका जो मूल अंक है वो एक आ जाता है, क्योंकि फर्स्ट जनवरी 2002 है तो एक आ जाता है। और जब हम पूरा की पूरा डेट ऑफ बर्थ कैलकुलेट करते हैं तो one plus one plus two plus two टोटल सिक्स आ जाता है।
यानी टोटल सिक्स,
तो उनका जो मूल अंक जो है वो एक आ जाता है और भाग्यांक जो है छः आ जाता है।
छः आ जाएगा। ओके,
तो अब बहुत बार ये भी आ जाता है कि सर दोनों हैं तो फिर हम किसी को माने।
हाँ,
जो मूलांक जो होता है वो हम ये बोल सकते हैं कि आपकी जो भी डे टू डे एक्टिविटी है उसके लिए काम आता है।
भाग्य अंक है वो आपको सपोर्ट करता है। जैसे हमारे दोस्त होते हैं या हमारे पेरेंट्स होते हैं, वो हमारी लाइफ में हमको सपोर्ट का काम करते हैं, करना हमें खुद ही है। तो जो मूल अंक होता है वो सिग्निफिकेंट रोल प्ले करता है हमारी लाइफ में, इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। उसको जो सपोर्ट करता है, सपोर्टिंग नंबर जो हम बोल सकते हैं, वो कहीं ना कहीं आपका जो है भाग्यांक आ जाता है। तो इस प्रकार से ये काम करता है। एक, जैसे अभी हमने एक और छः के बारे में बताया, एक जो आ जाता है वो आपकी लाइफ में एक नंबर हर जगह आपकी लाइफ में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, छः नंबर आपको सपोर्ट करता है। यहाँ पे अगर आपका जो सपोर्टिंग नंबर है वो पॉजिटिव आया तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नेगेटिव आया तो ऐसा हो जाता है कि आप साइकिल चला रहे हैं और अपनी साइकिल का पैडल मारे पर आग, आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। साइकिल तो चला रहे हैं, यानी मेहनत तो कर रहे हैं, पर आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। क्यों? क्योंकि आपने ब्रेक्स लगा के रखे हैं और आपने खुद ने ही ब्रेक्स लगा के रखे हैं कि आप ही का जो नंबर है वो आपको सपोर्ट नहीं कर रहा, वो आपको आगे नहीं जाने दे रहा है।
तो सर इसमें अभी बर्थ डेट तो अपने हाथ में नहीं है, तो कैसे अभी ये नंबर अपनी फेवर में काम करे उसके लिए क्या करना चाहिए, और नंबर कैसे, जैसे कि अभी मेरा बर्थ डेट तेरह है तो ये चार आपने बताया, तो वो कैसे उसका सबका अपना अपना पर्सनालिटी आपने बताया, तो वो पूरा डिटेल में बताएंगे नंबर वाइज या कैसे करेंगे?
देखिए सिंपल सा है, मैं जैसे आपको बता रहा हूँ, everything is very simple. Number जो होते हैं कोई नेगेटिव नहीं होता है, पर अपना अपना हर किसी का स्वभाव होता है। उदाहरण के तौर पे अगर मेरी आँख है, मेरे चेहरे पे, मेरा चेहरा है, मेरी आँख है, मेरी आँख देखने का काम करती है, पर यार वो सुन नहीं सकती। मेरे जो कान हैं वो सुनने का काम करते हैं, पर वो देख नहीं सकते। तो हमको हर नंबर की अपनी एक स्पेशलिटी होती है, स्ट्रेंथ होती है और वीकनेस होती है। बाकी ऐसा नहीं कि गलत है, है ना, कि भाई नेगेटिव है। अब जैसे कि आँख है, अब वो सुन नहीं सकता, इसका मतलब है आँख का कुछ रोल नहीं है। नहीं नहीं, आँख अपना जो काम करती है बराबर है, उसकी वो स्ट्रेंथ है कि हम देख सकते हैं। कान है उसका सुनने का काम है। तो ये सारी चीज़ें। नंबर जो होते हैं एक से लेकर नौ नंबर तक अगर हम लोग देखेंगे तो हर नंबर का अपना कैरेक्टर है, अपना स्वभाव है। चलिए मैं आपको चाहिए तो एक एक नंबर के बारे में आपको एक ब्रीफ इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ, ठीक है, कि भाई नंबर क्या करते हैं और कौन से नंबर हैं और किसको रिप्रेजेंट करते हैं। अब जैसे कि एक नंबर आ जाता है, एक से लेकर नौ नंबर हम लेते हैं। सबसे पहले एक नंबर आ जाता है। एक नंबर अगर हम लोग देखेंगे तो Numerology के हिसाब से सन, सूर्य को ये रिप्रेजेंट करता है, सूर्य, क्योंकि और एक नंबर को हम एक प्रकार बोल सकते हैं किंग यानी राजा, क्योंकि एक नंबर है और हम सूर्य को दे रहे हैं। सूर्य आपको मालूम है हमारे जो प्लेनेटोरियम सिस्टम है, सोलर सिस्टम है, उसका जो मेन है राजा है, किंग, वो आ जाता है। इसके लिए सूरज को हमने किंग की एक, हमने उनको रिप्रेजेंट किया कि भाई किंग को, किंग जो है वो रिप्रेजेंट कर रहा है एक नंबर को, तो सन आ जाता है। अब सन का मतलब किंग और किंग का मतलब राजा। अब राजा का स्वभाव कैसा होगा, आप ही बताइए स्वभाव कैसा होगा?
मेरे हिसाब से तो सर ये रहेगा कि भाई ये काम कर,
एक नंबर जो राजा होगा भाई मेरे हिसाब से काम करना है, मैं जो बोलूँगा वो रूल्स फॉलो करना है, एटीट्यूड रहेगा, ईगो रहेगा, बराबर, पर उसकी बात भी सब लोग सुनेंगे, वो जो सोचता है, क्योंकि एक नंबर लीडर आता है, लीडर की क्वालिटी होती है, एरोगेंसी होती है, जैसे जैसे आप बढ़ते जाते हैं।
मेरे हिसाब से एरोगेंस।
और राजा होता है तो राजा अपने हिसाब से काम करेगा, पर वो काम करेगा। अगर वो काम नहीं करेगा तो उसको लोग निकाल देंगे। जैसे कि आज हम देखते हैं कि पॉलिटिक्स में हम देखेंगे कोई भी मंत्री होता है, है ना, सीएम या पीएम होता है, अगर वो काम नहीं करेगा निकाल देंगे, है ना। तो उनको हम लीडर की तरह देखते हैं कि भैया ये जो भी डिसीजन लेंगे हमारे फेवर में रहेगा। तो एक नंबर यानी कि किंग आ जाता है, तो उसमें उसकी क्वालिटी क्या है भाई, लीडरशिप क्वालिटी आ जाती है, अच्छी पर्सनैलिटी आ जाती है, वो डिसीजन मेकिंग पावर आ जाता है, ये सब उसकी अच्छी अच्छी क्वालिटी है। वो जो सोचता है उसको फोकस आ जाता है, कॉन्सेंट्रेशन आ जाता है, डेडिकेशन आ जाता है, ये सब अच्छी अच्छी क्वालिटी है। उसने जो कमिट किया है वो कहीं ना कहीं पूरा करने की कोशिश करता करता है क्योंकि वो लीडर है,
एग्जीक्यूट कर सकते हैं, यानी
एग्जीक्यूशन पावर है उनमें, है ना। दूसरा डोमिनेटिंग नेचर है, कमांडिंग नेचर है, ठीक है। नेगेटिव में क्या आ जाता है, यही डोमिनेटिंग नेचर, हर कोई आपका डोमिनेट आप करोगे तो नहीं होता है। एटीट्यूड आ जाता है, अकड़ आ जाती है, ईगो आ जाता है, वो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आ जाता है। पर ये एक नंबर में रहते ही है। तो एक नंबर यानी कि हम बोल सकते हैं किंग, या तो सन को रिप्रेजेंट करता है। तो जो भी एक नंबर वाले हैं, यानी कि जिनकी भी डेट ऑफ बर्थ एक होती है, या हम बोल सकते हैं कि दस होती है या उन्नीस होती है, अट्ठाईस होती है, वो कहीं ना कहीं एक नंबर रिप्रेजेंट करता है। यानी कि हमको या तो एक और दस, दस में अगर हम देखेंगे तो जीरो की कोई पहचान नहीं, आइडेंटिटी नहीं, हम पहले ही बता चुके हैं numerology के हिसाब से, कोई भी numerology के हिसाब से जीरो is zero, ठीक है, वो हो जाती है। बाकी अगर हम लोग आगे देखेंगे तो जैसे कि हम उन्नीस देखते हैं तो one plus nine is equal to फिर से वो टेन यानी वन आ जाता है, टू प्लस एट यानी कि फिर से टेन आ जाता है, तो उस प्रकार से एक ही नंबर आ जाता है। तो ये जितने भी जिनकी भी डेट ऑफ बर्थ यानी कि वन है, उनमें ये कहीं ना कहीं आपको क्वालिटीज दिखेगी। मतलब अगर हम बोलेंगे कि भाई जिनके पास पैसा होता है या तो उन लोग के पास तो मैं तो एटीट्यूड होता है, सब कुछ है, पावर पोजीशन।
पावर पोजीशन में बैठे हैं,
पर अगर एक नंबर के रिक्शे वाले का भी है, वो रिक्शा चला रहा है, पर आप उससे बात करोगे तो उसमें आपको एटीट्यूड नजर आएगा, उसका बिहेवियर उस प्रकार से रहेगा,
यानी वो एक पर्सनैलिटी टाइप ही हो गया।
बिल्कुल डोमिनेटिंग नेचर होगा उसका, एटीट्यूड रहेगा उसमें कहीं ना कहीं। हम बोलेंगे यार रिक्शा चलाता है फिर भी भाई एटीट्यूड एटीट्यूड है। एक नंबर में वो कहीं ना कहीं उनका जो स्वभाव है, पर्सनैलिटी, वो आपको कहीं ना कहीं दिखेगा।
यानी नंबर का इम्पैक्ट कहीं ना कहीं इनबिल्ट ही आएगा।
पड़ता है, पड़ता है, पड़ता है। देखिए क्या हो जाता है, ये अच्छी, अगर आपको मालूम पड़ जाता है आपका एक नंबर है, आपको मालूम पड़ेगा कि ये स्ट्रेंथ है, तो आप उसको, आप हम बोल सकते हैं कि उसको एक्सप्लॉइट करो, उसको यूटिलाइज करो, है ना, कि भाई यार एक नंबर, क्योंकि बहुत सारे एक नंबर आपको ऐसे भी दिखेंगे, मुझे बहुत सारे एक नंबर ऐसे दिखते हैं जिनमें वो क्वालिटी है पर वो अपनी क्वालिटी नहीं पहचानते हैं।
सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट यही है कि आपका स्ट्रेंथ पे ज़्यादा काम करें, वीकनेस को अच्छा करने से बेटर है कि स्ट्रेंथ को पूरा
बिल्कुल बिल्कुल। तो ये नहीं, आप, आप अपनी स्ट्रेंथ को यूटिलाइज करो, उसको अच्छे से एक्सप्लॉइट करो, और आपकी जो वीकनेस है उसके ऊपर आप फोकस करो। अच्छा एक नंबर वाला इसमें ये ये चीज़ है, चलो यार मुझे मालूम पड़ गया मेरे में ये है, मुझे ये क्वालिटी डेवलप करनी है। दूसरा ये वीकनेस है यार, एटीट्यूड है, ईगो है, यार इसको कंट्रोल में रखना है, हर किसी को डोमिनेट करना ज़रूरी नहीं है।
डिसिप्लिन भी मेंटेन करके रखें।
नहीं तो एक नंबर है तो they have to follow discipline, they मतलब उन लोग करते ही हैं, अगर नहीं करते तो दे हैव टू फॉलो. एक नंबर वाला अगर आपको कोई दिखता है और अगर वो लाइफ में सक्सेसफुल नहीं होता है तो उसकी हैबिट या बिहेवियर के कारण या उसके थिंकिंग पैटर्न के कारण, उसको सब कुछ दिया है पर वो उसको यूज ही नहीं कर रहा।
हम्म, यानी सब कुछ अपने अंदर ही है और numbers आपको दिखा देता है।
हाँ बराबर बराबर, आप पहचान ही नहीं रहे, आप पहचान ही नहीं रहे। तो ये एक नंबर के बारे में। अब दो नंबर की तरफ आ जाते हैं। अब जो दो नंबर यानी कि जिनकी भी डेट ऑफ बर्थ दो होती है, हम देखें ग्यारह होती है, आ, उसके बाद में हम उनतीस होती है, बीस होती है, ऐसे लोग दो नंबर की कैटेगरी में आते हैं। दो नंबर यानी मून, चंद्रमा, चंद्रमा को रिप्रेजेंट करते हैं। अब चंद्रमा को रिप्रेजेंट करते हैं तो आप चंद्रमा हम क्या बोलेंगे, मैस्कुलिन बोलेंगे या फेमाइन बोलेंगे?
I think Feminine, yes.
feminine. सन तो मैस्कुलिन है, फेमाइन यानी ठंडा। हम जब भी किसी आ, कोई भी फीमेल है उनकी खूबसूरती के बारे में डिस्क्राइब करते हैं तो हम लोग चंद्रमा चांद को रिप्रेजेंट, तुम्हारा तो चांद जैसा चेहरा है, अरे तुम तो चांद का टुकड़ा हो। अब यहाँ पे numerology में हम जो दो नंबर है उनको क्वीन कहा गया कि भाई क्वीन है, जैसे कि हमने पहले देखा कि एक नंबर किंग है, यहाँ पे क्वीन है, रानी। अब रानी का स्वभाव कैसा होता है? रानी का स्वभाव कैसा होता है? अपने मूड के हिसाब से मूडी होते हैं। और चंद्रमा का शेप कैसा होता है? एक शेप होता है चंद्रमा का? नहीं, बदलते रहते हैं।
शेड्स
तो जो दो नंबर वाले होते हैं बड़े ही मूडी होते हैं, यानी अभी आपसे कुछ अच्छे से बात करेंगे, थोड़ी देर बाद में आपसे झगड़ा करेंगे या आपसे बात ही नहीं करेंगे। तो इन लोगों का मूड स्विंग होता रहता है। दो नंबर का स्वभाव हमेशा याद रखना। कभी अगर आप उनसे बात करना चाहते हैं, अपनी कुछ बात निकलवाना चाहते हैं, तो उनका मूड आपको देख के उनसे बात करनी है, नहीं तो कहीं ना कहीं आपके लिए बैकफायर हो सकता है। उसके अलावा बहुत ही अच्छे होते हैं, इनका इंट्यूशन पावर बहुत अच्छा होता है। एजुकेशन सिस्टम भी अगर देखेंगे, पढ़ाई लिखाई में भी बहुत अच्छे होते हैं। यहाँ पे इनका एक प्रॉब्लम ये होता है कि ये थोड़े से आलसी होते हैं, यानी ऐसा हो जाता है कि चलो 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 काम करेंगे काम करेंगे काम करेंगे, तो वो आपसे काम करवा लेंगे पर खुद काम कम करेंगे। हाँ हाँ बिल्कुल, इनका स्वभाव ऐसा है।
अच्छा।
हम ये नहीं बोलेंगे कि बिल्कुल ही आलसी होते हैं, पर अगर हम बोलेंगे कि जो जहाँ फिजिकल वर्क होता है वहाँ पे ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं करेंगे काम। ऐसा नहीं कि बिल्कुल आलसी होते हैं, कुछ काम के नहीं होते हैं, पर जहाँ पे इनको मौका मिले वहाँ पे बिल्कुल आराम ज़रूर करने की सोचेंगे, या लोगों को बोलेंगे चलो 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 काम करेंगे, पर कहीं ना कहीं
सामने वाले को मोटिवेटेड करो, काम करो,
हाँ मोटिवेट करेंगे, वो भाई काम कर लेंगे, बच्चा कुछ अपन काम कर लेंगे, वो हिसाब से। इंट्यूशन पावर अच्छा होता है, दयालु नेचर होता है, लोगों की फीलिंग समझ सकते हैं, बहुत ही भावुक होते हैं। दो नंबर को अगर हमें कुछ काम निकालना है तो हम यहाँ पे उन लोगों को थोड़ा इमोशनल ब्लैकमेल करेंगे तो उन लोग हो जाएंगे और अपना काम निकल जाएगा। बाकी अगर हम लोग देखेंगे थोड़ा डिसीजन मेकिंग में उनका डिसीजन कहीं ना कहीं स्विंग होता रहता है, क्योंकि मूडी होते हैं, है ना। तो वो अगर हम लोग देखेंगे तो ये इनका कहीं ना कहीं वो आ जाता है, हम बोल सकते हैं कि बैकड्रॉप उनका यही हो जाता है कि भाई मूडी होते हैं तो उनका डिसीजन नहीं बन पाते हैं, इमोशनली उन लोग बैलेंस नहीं होते। तो ऐसा है दो नंबर के बारे में।
फिर आगे बढ़ते हैं सर, तीन नंबर।
तीन नंबर अगर हम लोग देखेंगे, तीन नंबर यानी कि जुपिटर, गुरु जो हम प्लैनेट बोलते हैं ना, बृहस्पति, उसको रिप्रेजेंट करता है। यानी जिनकी भी डेट ऑफ बर्थ तीन होती है, बारह होती है, इक्कीस होती है, तीस होती है, ये कहीं ना कहीं ये कैटेगरी में आते हैं। तीन नंबर वाले जो होते हैं उनको गुरु यानी कि नॉलेज, ज्ञान का भंडार, ऐसे लोग बहुत नॉलेजेबल होते हैं। यानी आप सोचिए ना, आप इनको हम ये बोल सकते हैं गुरु यानी टीचर। आप सोचिए जो भी पढ़ाता है उसके पास नॉलेज भर भर के होगा, अगर उसके पास नॉलेज नहीं होगा तो पढ़ाएगा नहीं। जो तीन नंबर वाले होते हैं इन लोगों में अगर हम देखेंगे तो नॉलेज कूट कूट के भरा है। अब आप ये बोलेंगे अरे सर तीन नंबर वाला हमारे इधर का एक लेबर है, काम करता है, वो तो अनपढ़ है। नहीं, कहने का मतलब ये है कि भले ही वो पढ़े लिखे नहीं हो, पर इनको दुनिया भर का नॉलेज जो होता है वो अच्छा खासा होता है। उनकी फील्ड में अच्छा नॉलेज होता है या सराउंडिंग में क्या चल रहा है उसका नॉलेज होता है। तो इनको और ज्ञान लेने की बहुत पड़ी रहती है कि भाई और कहाँ से इन्फॉर्मेशन ले लूँ। आपने देखा होगा ना, बहुत लोग होते हैं यार, कोई चीज़ में एकदम पढ़ जाते हैं तो एकदम पूरी इन्फॉर्मेशन निकल, उनको वो क्यूरियोसिटी होती है। तो तीन नंबर वाले जो होते हैं ऐसे होते हैं। तो तीन नंबर अगर हम लोग देखेंगे तो ये गुरु आ जाता है। यहाँ पे अगर आपके पास नॉलेज हो तो आपके पास में एक चीज़ और आ जाती है, एटीट्यूड। यहाँ पे इनका ईगो और एटीट्यूड यहाँ पे भी आ जाता है। क्यों तीन नंबर वालों का? क्योंकि मुझे मालूम है ये किसी की बात नहीं सुनते हैं, ये अपनी ही चलाते हैं। आप कितना भी उनको कुछ भी बोल दीजिए, ये कहीं ना कहीं बोलेंगे कि नहीं यार मुझे तो मालूम है, मैं सुनता नहीं हूँ। इन लोगों का प्रॉब्लम ये होता है कि इनके पास नॉलेज बहुत होता है, तो ये किसी की सुनते नहीं है। नहीं सुनने के कारण क्या होता है, ये कहीं ना कहीं दूसरों से थोड़े से कट जाते हैं। डिप्लोमेसी इनको आती नहीं है कि हाँ हमें हाँ मिलाना या चलो ठीक है, मुंह फट हम जिसे बोलते हैं वो कहीं ना कहीं इन लोग भी होते हैं।
सीधी बात,
सीधी बात, नो बकवास, और उनको किसी चीज़ का डर नहीं। यहाँ पे इनके ये थोड़ा एटीट्यूड है या मुझे सब कुछ आता है, इसमें इनके करियर से रिलेटेड प्रॉब्लम हो जाती है, है ना। ऐसा हो जाता है कि इनको सब कुछ नॉलेज हो जाता है, पैसा कहीं ना कहीं इनके पास बहुत बार आता नहीं है, नॉलेज आ जाता है, पैसा भी ऐसा नहीं बोलूँगा कि बिल्कुल नहीं आता, पर कहीं ना कहीं पैसे से रिलेटेड इनकी लाइफ में भी थोड़ा स्ट्रगल होता है। क्यों? क्योंकि नॉलेज को ये ज़्यादा प्रायोरिटी देते हैं कंपेयर टू मनी। तो आप देखेंगे कोई बहुत अच्छा प्रोफेसर है, उसको दुनिया भर का नॉलेज है, पर कहीं ना कहीं उसके पास पैसे नहीं है। वो जिनको सिखाएगा उनके पास वो अमीर हो जाएंगे, लखपति करोड़पति हो जाएंगे, पर ये तीन नंबर है बेचारा वही चल रहा है, जितना मिल रहा है वही हैंड टू माउथ, मतलब जो चल रहा है वो चलते ही रहेगा। तो तीन नंबर का ही है। तो तीन नंबर अगर कोई है तो उनको बस ये समझना है कि भैया मुझे ईगो है या एटीट्यूड है या मुझे सब कुछ आता है, ये थोड़ा पीछे रखेंगे तो उनके लिए बहुत अच्छा है। बाकी तीन नंबर बहुत अच्छा होता है अगर हम numbers के हिसाब से देखेंगे तो।
नॉलेज वाइज, क्योंकि पढ़ाने वाला भी बहुत इंपॉर्टेंट है। माँ सरस्वती का आशीर्वाद है।
बिल्कुल टीचर है, गुरु है, मास्टर है, बिल्कुल सही बात है। तो बहुत बार ऐसा हो जाता है, जैसे हमने सुना भी है भाई सरस्वती है, लक्ष्मी हमारे पास नहीं है, तो बिल्कुल तीन नंबर जो है ऐसे ही होते हैं।
हाँ, ये सही कहा आप। आगे बढ़े सर, चार नंबर।
बिल्कुल चार नंबर आ जाते हैं, चार नंबर।
सर मेरा खुद का नंबर है सर, इसके लिए मैं <laughs> एक्साइटेड हूँ।
अरे चलिए चार नंबर के बारे में मैं आपको डरा देता हूँ। चार नंबर वाले जो होते हैं वो rahu को रिप्रेजेंट करते हैं। अब आपको ये चीज़ समझनी है rahu कौन है। rahu के बारे में ज़्यादा नहीं बताऊंगा, पर rahu जो है वो सर है, सर है ना, है ना। और जो ketu है वो धड़ है, तो ketu सात नंबर आ जाता है। तो यहाँ पे चार नंबर यानी rahu आ जाता है। आपके पास सर है, आपके पास धड़ नहीं है, यानी आपके पास दिमाग है, आपके पास शरीर नहीं है करने के लिए। तो चार नंबर जो होता है उसका दिमाग इतना तेज चलता है कि वो कुछ भी अचीव कर सकता है, यानी कि स्काई is the limit. चार नंबर वाले की थिंकिंग, जैसे हम बोल सकते हैं ना कि जो साइंटिस्ट होते हैं या कुछ क्रिएटिव क्रिएटिव लोग होते हैं या कुछ नया क्रिएट करने वाले होते हैं, वो ज़्यादातर चार नंबर वाले आपको दिखेंगे। जो लोग सोच ही नहीं सकते हैं वो चार नंबर वाले सोच सकते हैं।
इनोवेटिव।
इनोवेटिव, बिल्कुल, आप कोई भी चीज़ का इनोवेशन है, क्रिएशन है, क्रिएटिविटी है, चार नंबर वाले मतलब कहीं से भी कुछ भी ला सकते हैं। चार नंबर वाले ये भी होते हैं कि कुछ भी चीज़ अचीव कर सकते हैं। चार नंबर वाले का प्रॉब्लम ये होता है कि ज़्यादातर numerology में कहा कि एक नंबर और चार नंबर जो होते हैं वो लगभग एक ही जैसा स्वभाव होता है। एक नंबर क्योंकि वो किंग है, उसको लोगों ने किंग बनाया। चार नंबर वाला किंग नहीं है, उसके हिसाब से वही किंग है। एटीट्यूड का ज़्यादा यहाँ पे प्रॉब्लम आ जाता है। चार वालों में भी बहुत एटीट्यूड होता है, जैसे मैंने बताया ना, वो राजा नहीं है पर अपने आप को राजा समझते हैं। और हाँ, बहुत बार ऐसा हो जाता है कि जो जो राजा होते हैं, है ना, वो कहीं ना कहीं चार नंबर वालों से काम करवाते हैं। एक जो किंग होता है उसको चार नंबर वालों की ज़रूरत पड़ती है क्योंकि वो कुछ भी अचीव कर सकते हैं, उनमें वो स्ट्रेंथ होती है, काबिलियत होती है।
स्ट्रेंथ है।
जैसे मैं हमेशा बोलता हूँ, या तो चार नंबर वाले हैं या तो चांद तक जाएंगे या रात तक ही खत्म हो जाएंगे। बहुत ही क्रिएटिव होते हैं, इनोवेटिव होते हैं, कुछ भी अचीव कर सकते हैं। Everything possible if they believe. अगर वो बिलीव करते हैं तो चार नंबर वाले कुछ भी अचीव कर सकते हैं। बहुत अच्छी प्लानिंग कर सकते हैं, करते हैं प्लानिंग, एग्जीक्यूशन में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आ जाता है। अगर एग्जीक्यूशन वो नहीं कर पाते तो बस प्लानिंग ऐसा है कि मेरे दिमाग में आइडिया आई और कुछ टाइम बाद में किसी और के दिमाग में आ गई तो वो खत्म हो जाता है। तो चार नंबर वालों को ये चीज़ हमेशा याद रखनी कि जब भी कोई आइडिया आता है वो फटाक से एग्जीक्यूट करना है। एग्जीक्यूशन में कहीं ना कहीं, जैसे मैंने कहा इनका सर है, धड़ नहीं है, तो वो कहीं ना कहीं उनके लिए प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो इनको फिजिकल कोई चीज़ करने में थोड़ी दिक्कत होती है, तो उनको बहुत पुश करना पड़ता है। अगर वो पुश करता है या कोई और उनको पुश करने वाला है तो कहीं ना कहीं उनको उस चीज़ की मदद होती है। तो अगर किसी का नंबर चार आ जाता है, वो उसका हम बोल सकते हैं कि मूलांक है, भाग्यांक अगर उसका अच्छा नंबर आ जाता है तो कहीं ना कहीं फिजिकल एक्टिविटी करने के लिए, जैसे कि उदाहरण के तौर पे चार और नौ, नौ का कॉम्बिनेशन आ जाता है, ऑड है ज़्यादातर हम बोलते हैं, पर नौ फिजिकल एक्टिविटी ज़्यादा करता है। तो चार के दिमाग में आइडिया आई और जो नौ है उसको फिजिकल एक्टिविटी करने में मदद करता है, तो कहीं ना कहीं कॉम्बिनेशन अच्छा चले जाता है। तो ये था चार नंबर के बारे में।
आगे बढ़ते हैं सर, पाँच नंबर।
पाँच नंबर अगर हम देखेंगे तो ये न्यूट्रल है। पाँच नंबर आप देखिए सिंपल शब्दों में पानी, पानी कैसे, पानी को आप कोई भी बर्तन में डाल दीजिए उसका शेप अपने आप बदल जाता है। ग्लास में डाल दीजिए तो ग्लास जैसा हो जाएगा, लोटे में डाल दो लोटे जैसा हो जाएगा, छोटी कटोरी में डाल दो कटोरी जैसा हो जाएगा। तो पाँच नंबर वो है, आ, वो बैलेंसिंग नंबर हम बोल सकते हैं लाइफ में बैलेंस। Numerology के हिसाब से पाँच नंबर को हम बोलते हैं कि राजकुमार है ना, प्रिंस है ना, राजा रानी राजकुमार। तीन नंबर गुरु है यानी कि टीचर आ जाता है। तो पाँच नंबर, अच्छा पाँच नंबर की अच्छी बात यह भी है कि पाँच नंबर के ऊपर चार नंबर, पाँच नंबर के नीचे चार नंबर, यानी कि कहीं ना कहीं ऊपर भी चार नीचे, तो बीच का नंबर आ जाता है। पाँच नंबर जो है वो बुध को रिप्रेजेंट करता है यानी कि मरकुरी। पाँच नंबर यानी जिनकी भी डेट ऑफ बर्थ पाँच होती है, चौदह होती है या तेईस होती है, वो पाँच नंबर में आ जाते हैं। पाँच नंबर वाले अपने आप को कहीं भी बैलेंस कर सकते हैं, बैलेंस कर लेते हैं, एडजस्ट कर लेते हैं, उनका कोई ईगो नहीं होता है, एटीट्यूड नहीं होता है। थोड़ा ये हम बोल सकते हैं ना कि भाई ये भी कर लो वो भी कर लो, थोड़ा बहुत डिसीजन में उनका प्रॉब्लम होता है, क्योंकि पाँच नंबर हम बोलते हैं यंग है। अब जो यंग होता है या टीनेजर होता है उसको लगता है मैं ये भी कर लूँ वो भी कर लूँ, यहाँ भी चले जाऊँ यहाँ भी। मल्टी टास्कर जो होते हैं पाँच नंबर वाले होते हैं। ज़रूरी नहीं है कि हर चीज़ एग्जीक्यूट करें, पर उनके कहीं ना कहीं दस जगह पर कहीं ना कहीं उनका हम बोल सकते हैं कि लगे ही रहते हैं। तो पाँच नंबर अगर हम लोग देखेंगे अच्छे हैं, पर ना नहीं बोल पाते हैं ये। पर सबसे बड़ा बिल्कुल बिल्कुल ना नहीं बोल पाएंगे, उनके लिए बहुत बर्डन होता है।
यानी कुछ भी काम दे दिया तो हाँ ही बोलेंगे,
पाँच नंबर अगर हम देखेंगे बहुत अच्छा है, अगर किसी कोई हस्बैंड वाइफ है वो पाँच नंबर है तो बिल्कुल एडजस्ट बराबर से कर लेंगे किसी भी चीज़ में। मतलब आप देखोगे कि अगर टॉप रैंकिंग में भी वो बराबर रहेंगे और लेबर के साथ में भी अच्छे से बात करेंगे हर लेवल पे।
यानी हर हर लेवल पे।
जैसे मैंने कहा पानी, पर इनका प्रॉब्लम ये है ना नहीं कर पाते हैं, तो ये कहीं ना कहीं उनके लिए बैकफायर हो जाता है। मल्टीपल टास्क करते हैं, उसके लिए कहीं ना कहीं ज़रूरी नहीं कि हर चीज़ में उनको सक्सेस मिले। दस और बहुत बार ऐसा हो जाता है कि डिसीजन में भी कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आता है। तो अगर सोच समझ के डिसीजन ले तो अच्छा, पर पाँच नंबर ओवरऑल देखें अच्छा नंबर की कैटेगरी में आता है।
और आगे बढ़ते हैं सर, छः नंबर मेरा फेवरेट नंबर है सर, लग्जरी।
छः <laughs> छः नंबर आज की तारीख में कलयुग में सबका फेवरेट नंबर है भैया। छः नंबर यानी पैसा।
क्योंकि मैं अभी जितने भी कुछ भी सर्च करते हैं तो छः नंबर बहुत सारा ऐसे पॉपअप होते रहते हैं।
देखो मैं आपको बताता हूँ, छः नंबर जो है वो शुक्र का है, शुक्राचार्य। और आपको मालूम है शुक्राचार्य यानी कि दैत्य गुरु होते हैं, जैसे हमारा बृहस्पति वो देव गुरु है, छः नंबर यानी कि दैत्य गुरु आ जाता है। तो छः नंबर जो होता है वो लग्जरी का होता है, पैसे का होता है। अब जिनकी भी डेट ऑफ बर्थ अगर हम देखेंगे कि जिनकी भी डेट ऑफ बर्थ छः हो जाती है, पंद्रह आ जाती है, चौबीस आ जाती है, वो छः नंबर की कैटेगरी में आते हैं। छः नंबर यानी शुक्र, शुक्र यानी कि हम दैत्यों के गुरु बोलेंगे। अब शुक्र या हम बोल सकते हैं जो राक्षसगण होते हैं उन लोग क्या करते हैं, मजे मस्ती करते रहते हैं। इनको लग्जरी पसंद आती है, इनको मतलब लाइफ में चेंजेस, यहाँ घूमना वहाँ घूमना, पैसे उड़ाना, अच्छे कपड़े पहनना, अच्छी खुशबू, है ना, दुनिया भर का जो सुख हम बोल सकते हैं, सुख भोगना जो बोलते हैं छः नंबर के लिए, हमेशा छः नंबर उसके लिए रहेगा। छः नंबर वाले को कहीं ना कहीं हम लकी भी बोलते हैं, उनको वो सारी चीज़ें मिलती है जो उनको चीज़ें चाहिए लाइफ में, कहीं ना कहीं लकी होते हैं। ऐसा नहीं कि उनको स्ट्रगल नहीं करना पड़ता, करना पड़ता है, पर छः नंबर में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम भी हो जाती है। चार नंबर है और छः नंबर है, सात नंबर है, सात नंबर कंपैरेटिवली कम, पर चार और छः में ऐसा हो जाता है क्योंकि चार नंबर दैत्यों में आ जाते हैं, ये दैत्य गुरु आ जाते हैं, गुरु और चेला, इनमें ज़्यादातर एडिक्शन के चांसेस भी बढ़ जाते हैं कोई चीज़ का लत के कारण। लग्जरी है यार, ये करो वो करो, है ना। तो छः नंबर कहीं ना कहीं हम बोलेंगे कि कोई छः नंबर भी क्रिएटिव होते हैं। छः नंबर में मैंने जैसे कहा ना कि भाई इनको लार्जर देन लाइफ चीज़ें पसंद है, छोटे घर में नहीं रहना, बड़े घर में रहना है, बड़ी गाड़ियाँ हैं, है ना, शोहरत है, हर चीज़ का सुख भोगना है, खाना पीना सब हर चीज़ के बारे में। तो छः नंबर वाले हैं इसमें, पर छः नंबर वाले इसी में बहुत बार एडिक्शन से रिलेटेड चीज़ों में जाने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं, बर्बाद होने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं, करप्ट माइंड भी हो जाते हैं क्योंकि भाई पैसा है, लग्जरी है। पर आज की तारीख में कलयुग में अगर हम लोग देखेंगे तो छः नंबर या छः हर किसी को चाहिए क्योंकि भैया पैसा है।
क्योंकि अभी मैं देख रहा था कुछ तो देख रहा था किसी का पॉडकास्ट ही देख रहा था I think, उसमें सब सब नाम भी छः नंबर पे लेके आओ, जो करना है छः नंबर पे, छः नंबर को पूरा हाईलाइट किया जाता है एकदम।
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए क्या हो जाता है numerology में अगर हम देखेंगे, जब जब हम देखते हैं कि भाई डेट ऑफ बर्थ काम नहीं करती तो ये नाम आप बदल के कर सकते हैं, वो हम लोग हाँ तो अभी ये छः नंबर के बारे में अगर हम देखेंगे तो भैया सुख है, हर किसी को आजकल सुख भोगना है, तो ये छः नंबर के बारे में।
आगे मैं क्वेश्चन है सर, फिर आगे बढ़ते हैं सर, सात नंबर।
बिल्कुल सात नंबर अगर हम लोग देखेंगे, सात यानी ketu आ जाता है, ketu यानी कि धड़ आ जाता है। चार नंबर जैसे मैंने बात कहा था कि वो rahu आ जाता है सर, ketu यानी धड़। सात नंबर वाले जो होते हैं वो अगर हम लोग देखेंगे, ये आप बोल सकते हैं कि गाय की तरह होते हैं, जबकि जो अगर rahu और ketu देखें तो राक्षस गण की तरफ होते हैं, पर इसका सर नहीं है। सोचने समझने की क्षमता कंपैरेटिवली कम होती है। मतलब कम का मतलब ये नहीं कि बिल्कुल समझ सोचते समझते नहीं है, बिल्कुल अच्छे एनालिटिक्स हो सकते हैं, जो सीए होते हैं वो ये कहीं ना कहीं ये प्रोफेशन में जाते हैं, एनालिटिकल एबिलिटी इनमें अच्छी होती है, पर कहीं ना कहीं हम क्योंकि सर तो होता नहीं है, दिल से सोचते हैं, और जब दिल से सोचते हैं तो धोखा खाने के चांसेस ज़्यादा कर बढ़ जाते हैं। सात नंबर जो है वो अगर हम लोग देखेंगे इनका इंट्यूशन पावर अच्छा आता है, occult फील्ड में भी अच्छे होते हैं, दयालु होते हैं, लोगों की मदद करते हैं, पर इनको ईजिली बेवकूफ़ बनाया जा सकता है। इनको लाइफ में बहुत बार धोखे मिलते हैं और इनको पता होता है कि सामने वाला हमें धोखा दे रहा है, फिर भी वो सामने वाले का दिल नहीं दुखाना चाहते हैं।
सेम ना बोलने में इनको भी दिक्कत होती है।
जैसे पाँच नंबर में आपने बताया था,
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो सात नंबर में ऐसा जो हम बोलते हैं ना सॉफ्ट स्पोकन लोग होते हैं, किसी का बुरा नहीं चाहते हैं, है ना, किसी को लूट नहीं सकते हैं, मैनिपुलेट नहीं कर सकते हैं, वो कहीं ना कहीं सात नंबर में आते हैं। तो सात नंबर को बस ये देखना है कि भाई लोग उनके इमोशनल के साथ में नहीं खेले, बहुत इमोशनल होते हैं, बहुत भावुक होते हैं, इसके लिए कोई भी उनको बेवकूफ़ बना सकता है।
यानी अनुशासन में रहे।
बिल्कुल बिल्कुल, सोच समझ के डिसीजन ले, सोचने समझने की क्षमता जो होती है, क्योंकि दिल से सोचते हैं भैया, थोड़ा दिमाग से भी सोचेंगे तो उनके लिए अच्छा रहेगा।
सर मेरा अभी फेवरेट नंबर आठ नंबर आया है सर,
आठ नंबर अगर हम लोग देखेंगे, आठ नंबर यानी सैटर्न यानी शनि, है ना। आठ नंबर सुन के लोगों को डर लगता है। आठ नंबर जिनकी भी डेट ऑफ बर्थ आठ होती है, सत्रह होती है, या हम बोल सकते हैं कि छब्बीस होती है, ये आठ नंबर में आते हैं। आठ नंबर यानी एक सैटर्न आ जाता है। शनि जैसे ही हम बोलते हैं तो सैटर्न का ये हो जाता है कि भाई सैटर्न कहीं ना कहीं रिप्रेजेंट करता है डिले, बहुत मेहनत कराना। शनि जो होते हैं वो आपको खूब मेहनत कराएंगे, तो आठ नंबर वालों को लाइफ में मेहनत करनी है। अगर वो खाली बैठे रहते हैं, काम नहीं करते हैं, फिजिकल काम ज़्यादा नहीं करते, तो उनकी लाइफ में उनको कहीं ना कहीं सक्सेस जो है वो जल्दी नहीं मिलेगी। फॉर एग्जाम्पल दो लोग हैं, एक को प्रमोशन एक साल में मिल गया, एक को प्रमोशन दो साल में मिलेगा।
यानी इसको डबल मेहनत करना है,
डिले, हाँ आठ नंबर डिले देता है, पर आपको सक्सेस देगा, पर थोड़ा लेट देगा। पर आपको अगर आप आठ नंबर हो तो आपको मेहनत करनी, आप जितनी मेहनत करोगे आपको उतनी सक्सेस मिलेगी। तो अगर आप मेहनत नहीं करोगे या आप सोचोगे कि यार नहीं करते हैं, नहीं, तो आप जितना मतलब ऑटोमेटिकली आप डिले की तरफ चले जाओगे। तो आपको बस रगड़ते रहना है, मेहनत करना है, आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगी और अच्छी खासी सक्सेस मिलेगी। हम आठ नंबर को नेगेटिव भी बोलते हैं, पर वो नेगेटिव नहीं है, इन्फिनिटी का साइन भी है। अगर हम उसको थोड़ा तिरछा कर लें तो इन्फिनिटी का साइन आ जाता है, तो पॉजिटिव है। तो आठ नंबर को ज़्यादा नेगेटिव नहीं लेना। बस ये है, जैसे मैंने कहा कि भाई आंख का काम देखने का होता है पर वो सुन नहीं सकता, उसी प्रकार आठ नंबर जो होता है वो आपको थोड़ा मेहनत देता है, थोड़ी स्ट्रगल कराता है, पर अगर आप वो करते हो तो आपको रिजल्ट बहुत अच्छा मिलेगा। लॉन्ग टर्म में इसका बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है।
लेकिन शनि देता है मनी तो बहुत,
बिल्कुल बिल्कुल, शनि जो एक बार देने पे आ जाता है वो सब कुछ आपको दे देता है, आप सोचते नहीं वो सब दे देता है, पर मेहनत आपसे जरूर रहा है, छप्पड़ फाड़ के, और आपको रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो करने हैं।
यानी छप्पर फाड़ के मिलेगा,
शनि को अच्छा लगता है if you follow rules and regulations. आप ईमानदारी से अपना काम करते हो, मेहनत से आपका काम करते हो, आपको थोड़ा डिले होगा पर आपको उसका रिजल्ट बहुत अच्छा मिलेगा।
देर से सही लेकिन मिलेगा ज़रूर।
बिल्कुल बिल्कुल मिलेगा मिलेगा।
सर आगे बढ़ते हैं, नौ नंबर।
नौ नंबर अगर हम लोग देखेंगे तो ये मार्स का आ जाता है, मंगल का आ जाता है। अब मंगल अगर हम लोग देखेंगे तो, तो नौ नंबर आ जाता है, जो कहीं ना कहीं हम देखेंगे एग्रेसिव, एकदम गर्म ग्रह है अगर हम लोग देखेंगे नौ नंबर वाले यानी कि मार्स। तो मंगल आ जाता है। अच्छा, जिनकी भी डेट ऑफ बर्थ नौ होती है, अठारह होती है या सत्ताईस होती है, वो नौ में आ जाते हैं। नौ नंबर वाले बहुत ही एग्रेसिव होते हैं, शॉर्ट टेम्पर्ड होते हैं, उनको गुस्सा बहुत जल्दी आ जाता है, कोई भी चीज़ से एकदम तुनक जाते हैं। हम नौ नंबर को वॉरियर बोल सकते हैं, जो एकदम सोल्जर्स होते हैं ना, ज़मीन पर लड़ने वाले, किसी से डरते नहीं है, बिल्कुल वो कैटेगरी में आ जाता है। इन लोग किसी से डरते नहीं है। फिजिकल एक्टिविटी नौ नंबर वालों की ज़्यादा होती है। आप कोई भी नौ नंबर वालों देखो, आपको फिजिकल एक्टिव ज़्यादा दिखेंगे और उनको करना भी चाहिए। फिजिकली आप कोई भी फील्ड में डाल दीजिए, जहाँ पे अगर डांस आ जाता है या मार्शल आर्ट्स आ जाता है या हम ऐसी कोई भी स्पोर्ट्स आ जाता है, कोई भी स्पोर्ट्स फिजिकल एक्टिविटी में अगर जाते हैं तो बहुत अच्छे करने के चांसेस हो जाते हैं। नौ नंबर का ड्रॉबैक ये होता है कि एग्रेसिव नेचर होता है, कहीं ना कहीं शॉर्ट टेम्पर्ड होता है, जल्दी गुस्सा आ जाता है, पर इनकी अच्छी बात ये होती है कि कोई भी चीज़ अगर करने के बारे में सोचे तो कर सकते हैं। दूसरा, फिजिकल एक्टिविटी करेंगे तो जल्दी थकते नहीं है, दयालु नेचर होते हैं, हेल्पिंग नेचर होता है। नौ नंबर के पास से आप कुछ भी हेल्प कर लीजिए तो आपको मतलब सब कुछ देने को तैयार हो जाएंगे। पर अगर आपके बारे में कहीं उनको नेगेटिव पता चला और अगर आपसे दुश्मनी है तो आपको छोड़ेंगे भी नहीं। तो बिल्कुल नौ नंबर वाले ये कैटेगरी में आते हैं।
तो अभी सर ये आपने एक से नौ तो बता दिए, इसमें कौन किसका दोस्त है और कौन किसका दुश्मन है, ऐसा कुछ है अगर?
नहीं, ज़्यादातर अगर हम लोग देखेंगे numerology में ऐसा दोस्त और लोगों ने ऐसे बना के रखा है, पर ये मेरा मानना है कि अगर हम देखेंगे इसमें दो नंबर होते हैं जो कहीं ना कहीं एंटी होते हैं। एंटी यानी एक दूसरे से थोड़ा यहाँ क्लैश होता है।
क्लैश,
सबसे पहले हो जाता है एक और आठ का नंबर। एक नंबर अगर हम देखेंगे सन का आ जाता है, आठ नंबर यानी सैटर्न का आ जाता है, एक यानी सूर्यदेव आ जाता है, और उनके जो पुत्र हैं इलिजिमेट चाइल्ड जो हैं शनिदेव आ जाते हैं। शनिदेव एक और आठ का कॉम्बिनेशन नहीं होता। यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो एक नंबर क्योंकि सूर्यदेव है तो शनिदेव जो है बहुत उद्दंड थे, तो कहीं ना कहीं उनसे परेशान थे, पर क्योंकि फादर हैं, बाप हैं, तो कहीं ना कहीं लगाव तो रहता है। पर आठ नंबर जो है शनि जो है वो कहीं ना कहीं सूर्यदेव से ज़्यादा उनको पसंद नहीं रहते, क्योंकि उनको हमेशा वो कंप्रोमाइज़ करते थे या हम कंपेयर करते थे दूसरों से, दूसरा कहीं ना कहीं चिल्लाते थे क्योंकि वो उनका नेचर वैसा था। तो जब बच्चे का नेचर है, कोई चिल्लाएगा तो उनको पसंद नहीं आएंगे। तो एक नंबर वाला आठ के साथ कंपेयर या कॉम्प्रोमाइज़ करने को तैयार है, पर आठ नंबर वाला एक के साथ में कॉम्प्रोमाइज़ करने को तैयार नहीं है। तो हम ये बोलते हैं एक और आठ हम बोल सकते हैं कि एंटी नंबर है, नहीं होना चाहिए ज़्यादातर, क्योंकि कहीं ना कहीं दोनों में हम बोल सकते हैं कि दोस्त हो तब तक ठीक है, पर अगर आप बिजनेस पार्टनर बन जाते हैं, ऐसी कोई चीज़ हो जाती तो वो कहीं ना कहीं कॉम्प्लिकेशन लाता है। दूसरा जो नंबर आ जाता है वो आता है तीन और छः। अब ये क्यों आता है? तीन नंबर गुरु, छः नंबर भी गुरु, पर तीन नंबर जो है वो देव गुरु है, देवों के गुरु, और छः नंबर जो आ जाए वो दैत्यों के गुरु हैं, शुक्राचार्य, वीनस, शुक्र। तो वो कहीं ना कहीं हम बोलेंगे कि दोनों में दोनों गुरु हैं, यानी दोनों टीचर हैं। पर यहाँ पे हम बोलते हैं कि भैया लोगों की सेवा करो, मदद करो। छः नंबर बोलता है भाई लग्जरी में जाओ, ये सारी चीज़ें। देव के गुरु हैं जो अच्छी अच्छी बातें बताते हैं, दैत्य गुरु जो है अच्छी बात के साथ में बुरी बात बातें ही बताते हैं। तो वो कहीं ना कहीं दोनों का एक दूसरे से हम बोल सकते हैं कि कॉम्बिनेशन नहीं है। इसके लिए कहा जाता है ना छत्तीस का आंकड़ा, तो थ्री और सिक्स अगर हम देखेंगे, दोनों अगर हम लोग देखेंगे तो दोनों उल्टे ही खड़े रहते हैं, तीन और छः, तो दोनों पीट करके ही खड़े रहते हैं, तो इसके लिए हम बोलते हैं छत्तीस का आंकड़ा।
हाँ तीन और छः, यस,
बाकी अगर हम लोग देखेंगे तो एवरेज या फ्रेंडली नेचर होता है, एंटी ज़्यादातर नहीं होता है। अगर हम लोग और इन डेप्थ मैंने बाल की खाल में निकालें तो वो ज़बरदस्ती आ जाता है, पर अगर आपकी लाइफ में एक और आठ या तीन और छः का कॉम्बिनेशन नहीं है तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं। बाकी एक दूसरे के नंबर आपको कंपेयर या हम बोल सकते हैं कि कॉम्प्रोमाइज़ या एडजस्टमेंट हो जाता है, ऐसा कुछ नहीं है। बाकी अगर आप देखेंगे कि दूसरे बताते हैं ये बहुत ही एनिमी है या बहुत ही फ्रेंडली है, नहीं नहीं, बाकी सब बस बस अगर हम देखेंगे एक और आठ और तीन और छः, बस हमको इसी के बारे में सोचना है, बाकी के बारे में हमें नहीं सोचना।
कॉम्पिटेबल है यानी आस। और ये सत्रह पे खतरा, ये सब क्या है सर?
देखिए क्या हो जाता है, जैसे कि सत्रह नंबर हो जाता है या तेरह नंबर या आपका जो बर्थ डेट है, ये लोगों ने क्रिएट करके रखा है। अब जैसे कि तेरह नंबर आ जाता है, ये हम लोगों ने मूवीज़ में ज़्यादातर हमने देखा है। हमें तेरह नंबर अगर हम लोग, तेरह नंबर अगर हम देखते हैं, एक और तीन नंबर आ जाता है, यानी कि आप एक नंबर यानी सन यानी सूर्य किंग और तीन नंबर यानी गुरु, यानी कि गुरु यानी गाइड करने वाला, हम मंत्री भी बोल सकते हैं। तो बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है, उसका चार आ जाता है। पर क्या हो जाता है कि तेरह में हम लोग ने तेरह यानी कि भूत का नंबर आ जाता है, भूतिया है, हॉलीवुड है, बॉलीवुड है, तेरह नंबर को उन्होंने काफ़ी हाईलाइट करके रखा है इसके लिए। नहीं तो अगर हम पुराने अगर हम कोई वेद उठा लेंगे, मुझे नहीं लगता कि तेरह नंबर के बारे में ऐसा कोई स्पेसिफिकेशन है। सत्रह को कि शब्द बोलते हैं, सत्रह यानी खतरा बोलते हैं, बाकी आप तेरह को जितना हमने इंपॉर्टेंस दिया कि भाई बिल्डिंग में तेरह फ्लोर नहीं रहेगा, तेरह बार आएगा पर वो चौदह हम उसको बोलेंगे, या कोई फ्लैट का तेरह नंबर आएगा तो उसको तेरह नहीं चौदह बोलेंगे, तो वो है। बाकी सत्रह नंबर का तो बस शब्द है सत्रह खतरा, बाकी ऐसा कुछ उसका नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं है। इनफैक्ट मैं जो बचपन से जो घर में पला बढ़ा उसका सत्रह नंबर था, पर हम लोगों के यहाँ प्रॉस्पेरस हुआ। इनफैक्ट ऐसा हो जाता है कि एक नंबर और सात नंबर का कॉम्बिनेशन भी बहुत अच्छा माना जाता है। अगर हम लोग देखेंगे, एक यानी सूर्य और सात नंबर यानी कि ketu आ जाता है, ketu एस्ट्रोलॉजी में बहुत अच्छा करता है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। तेरह जैसे मैंने बताया कि मूवीज़ में बताया इसके लिए, बाकी ऐसा कोई लॉजिक नहीं है।
यानी अभी आपने बताया वन प्लस थ्री यानी तेरह, तो वो भी अलग अलग काउंट करके होता है या फिर अभी आपने मूलांक
देखो बिल्कुल बिल्कुल आपने जैसे बताया कि तेरह वन और थ्री अल्टीमेटली वो चार नंबर पे आ जाता है। स्वभाव तो आपका चार नंबर का ही रहेगा, पर एक और तीन की क्वालिटीज भी कहीं ना कहीं आप आप में हाँ एड ऑन होंगे।
एड ऑन हो जाएगी?
तो वो एक
तो ये अठारह अठारह के लिए क्या होगा सर?
अठारह के लिए देखेंगे, देखिए अठारह तो एंटी आ जाता है ना, एकदम क्रॉस आ जाता है, तो वो क्रॉस आ जाता है तो वो कहीं ना कहीं प्रॉब्लमेटिक तो क्रिएट करेगा ही वो। एक नंबर और आठ नंबर अगर हम देखेंगे, एट, एक नंबर है ना किंग, और आठ यानी स्ट्रगल, यानी जो भी आप करोगे, यानी कि अगर एक आपको आगे बढ़ाता है, चार कदम आगे ले जाता है, तो आप चार कदम नहीं, आठ आपको दो कदम पीछे ले जाएगा, यानी आप चार के बदले दूसरे ग्रोथ स्लो हो जाएगी, ग्रोथ होगी क्योंकि एक नंबर है आपका।
ग्रोथ स्लो हो जाएगी।
और यहाँ पर उल्टा हो जाता है, अगर आपका समझ लीजिए कि मूलांक आठ है और आपका भाग्यांक एक है, तो फिर ऐसा हो जाता है कि आप कितना भी करो you have to struggle, थोड़ा सपोर्ट मिलेगा but you have to struggle.
हम्म ओके।
तो ये एक नेगेटिव कॉम्बिनेशन आ जाता एक और आठ का और तीन और छः का। यही एक numerology में एक सेटबैक है, बाकी मुझे नहीं लगता कि कोई numbers में इतना कुछ है प्रॉब्लम।
चाइना में तो आठ नंबर को बहुत ऐसे हाईलाइट किया जाता है, बहुत लकी नंबर माना जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। क्या होता है कि अलग-अलग देश है, अलग-अलग लोगों का हम बोल सकते हैं कि कल्चर है, वो कल्चर के हिसाब से हम आ, उसको पॉजिटिव और नेगेटिव के हिसाब से देखते हैं। तो इन्फिनिटी का आ जाता है, आठ नंबर इन्फिनिटी आ जाता है, तो इन्फिनिटी यानी कि चीज़ें होती रहती है, कभी ख़त्म होने वाली नहीं है, तो पॉजिटिव में आ जाता है। पर हमारा शनि आ जाता है, जब हम प्लैनेट के हिसाब से देखते हैं तो वो कहीं ना कहीं नेगेटिव में आता है, क्योंकि शनि स्ट्रगल देता है। और आज की तारीख में कौन मेहनत करना चाहता है? हर किसी को एसी ऑफिस में बैठना है, किसी को काम नहीं करना है या थोड़ा बहुत काम करना है, वो हिसाब से स्मार्ट वर्क है ना, हार्ड वर्क कोई करना नहीं चाहता।
स्मार्ट वर्क।
तो बिना हार्ड वर्क के आपको स्मार्ट वर्क तो आप कर ही नहीं सकते ना, तो हार्ड वर्क तो आपको करना ही पड़ेगा।
सर नाम और नंबर का क्या कनेक्शंस है?
देखिए, नाम numerology में अगर हम लोग देखेंगे, न्यूमरोलॉजिकल कंसेप्ट से नाम और नंबर का अगर देखो, सबसे इंपॉर्टेंट नंबर कहाँ से आता है? हमारी डेट ऑफ बर्थ से आता है, ठीक है। Numerology में हम लोग डेट ऑफ बर्थ लेते हैं, इंपॉर्टेंट। बाकी हम लोग डेट ऑफ मतलब प्लेस ऑफ बर्थ है या टाइम हम लोग लेते नहीं है, वो एस्ट्रोलॉजी में आता है। Numerology में अगर हम लोग देखेंगे तो जो नंबर होते हैं, हमारी डेट ऑफ बर्थ होती है, जैसे हमने देखा कि मूलांक है, भाग्यांक है, ये हम लोग ने देखा, वो अगर आपके फेवर में नहीं होते हैं, है ना, या एंटी होते हैं, तो हम लोग फिर ये ऑप्शन देखते हैं कि भाई आपका जो नाम है, नाम में जो अल्फ़ाबेट्स होते हैं उसको हम numbers में कन्वर्ट करते हैं। नंबर में कन्वर्ट करने के बाद में अगेन उसका पूरा की पूरा हम टोटल करते हैं और फिर देखते हैं कि वो कौन से नंबर पे आता है। जैसे कि अगर हम लोग देखेंगे किसी का चार और नौ है, चार यानी rahu यानी मूलांक और भाग्यांक नौ आ जाता है, जो है ना मार्स का आ जाता है। तो चार और नौ अगर हम देखेंगे numerology के हिसाब से तो हम इन्हें एकदम पावरफुल नंबर की कैटेगरी में नहीं डालते हैं। पावरफुल नंबर की कैटेगरी में हम डालते हैं एक, तीन, पाँच और छः।
ओके।
फिर से एक, तीन, पाँच और छः। बाकी नंबर जो है, जैसे कि नाइन नंबर है, बिल्कुल एक्शन वाला नंबर है, पर हम बोलते हैं कि उसको गाइडेंस नहीं है, उसको आप कोई भी टास्क दे दो वो काम कर लेगा नौ नंबर वाला, ठीक है। पर हम बोले कि भाई किसी का माइंड होना चाहिए, तो वहाँ पे वो चीज़ नहीं आती है। तो अगर किसी का चार है, चार यानी कि हम देखें कि बिल्कुल माइंड है, बिल्कुल जैसे मैंने कहा कि सर है, नौ नंबर यानी कि बिल्कुल एक्शन वाला है, बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है। पर अगर उसका नाम अगर हम numerology के हिसाब से कैलकुलेट करते हैं तो अगर कोई गलत नंबर आ, दो आ जाता है, है ना, या तीन आ जाता है, या वापस चार आ जाता है, तो इतना पावरफुल नहीं है। तो ऐसे लोगों को फिर हम लोग एक नंबर रिकमेंड करते हैं, यानी कि उनका जो टोटल है, ना, जो नाम है, नाम का जो टोटल है वो हम लोग एक के ऊपर ला के देते हैं। जैसे कि ए है, उसका अल्फाबेटिकली हम लोग नंबर में कन्वर्ट करते हैं, तो ए का वन आ जाता है, बी का टू आ जाता है। इनका अपना पूरा की पूरा अगर हम देखेंगे कि इंडेक्स रहता है, उसमें numbers को हम अल्फ़ाबेट में कैसे कन्वर्ट करते हैं, तो वहाँ पे टोटल नंबर जो है वो अगर एक पे आ जाता है तो बहुत अच्छा काम हो जाता है। अब आप बोलेंगे सर एक और चार जो हो जाते हैं वो कहीं ना कहीं नहीं, पर मैंने कहा चार नंबर वाले को अगर गाइडेंस मिलता है, यही सीधा रास्ता है, और नौ, नौ नंबर वाले जो कुछ भी करने को तैयार है उनको अगर गाइडेंस मिलता है तो बहुत अच्छा नंबर हो जाता है। तो एक नंबर अगर हम लोग देखेंगे numerology में किसी का एक नंबर अगर आ जाता है तो चार और नौ नंबर जो यहाँ वहाँ, चार बोलता है मैं ये करूँगा, नौ बोलता है मैं ये करूँगा, एक नंबर आ जाता है तो एक नंबर क्योंकि राजा है, राजा की बात चार और नौ को तो माननी पड़ेगी। तो इस प्रकार से हम लोग ने देखा है कि numerology में हम लोग नाम का हम लोग कैसे नंबर में चेंज करते हैं, कन्वर्ट करते हैं। ऐसे हमारे पास में बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। बॉलीवुड में अगर आप लोग देखते हैं तो बॉलीवुड में अगर हम देखेंगे तो Ajay Devgn है। देवगन में उन्होंने जो देवगन है, है ना, D E V G U N gun आता है, तो उन्होंने यू निकाल दिया है, D E V G N कर दिया है, तो एक नंबर निकाल। Suniel Shetty है, तो S U N I L आता है, उन्होंने ई और ऐड कर दिया है। Ayushmann Khurrana है, उन्होंने डबल एन और खुराना में डबल आर डाल दिया है। ऐसे बहुत सारे नाम हैं बॉलीवुड में जिन्होंने कहीं ना कहीं, जैसे अभिषेक बच्चन है, अभिषेक बच्चन अभी तक उन्होंने अभिषेक बच्चन ही लिखते थे, अभी उन्होंने रिसेंटली अभिषेक ए बच्चन कहीं ना कहीं कर दिया।
तो वो जो नंबर है है ना, उनके डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से अगर हम देखेंगे तो फिर नंबर नाम पावरफुल हो जाता है, तो कहीं ना कहीं आपको एक सपोर्ट मिल जाता है वो चीज़ का। यानी वो ज़्यादातर नंबर में, नेम नंबर में हम तभी चेंज करें तो अच्छा रहेगा जब हम लोगों का जो मूलांक है और भाग्यांक है इतना पावरफुल नहीं रहता है या उसको सपोर्टिव नंबर नहीं मिलते हैं।
तो वो कैसे पता चलेगा कि ये मुझे सपोर्ट कर रहा है या नहीं कर रहा है?
नहीं, जैसे मैंने कहा ना आपको कि भाई आपको देखना है, जैसे मैंने आपको एक से लेकर नौ नंबर के बारे में बता दिया, और जैसे मैंने वापस से मैं कहता हूँ एक, तीन, पाँच और छः, ये numerology में नौ नंबर में सबसे ज़्यादा पावरफुल नंबर की कैटेगरी में आता है। तो अगर हम लोग देखेंगे तो एक आप अपना नंबर नाम एक पे कर दीजिए, तीन पे कर दीजिए, पाँच पे कर दीजिए या छः पे कर दीजिए, अपने अपने उनकी इंपॉर्टेंस है। एक राजा आ जाता है, ठीक है, तीन ज्ञान का गुरु आ जाता है, पाँच नंबर बैलेंसिंग आ जाता है, कोई भी लाइफ में हमारे बैलेंस आ जाता है, छः पैसा आ जाता है। तो ज़्यादातर लोग आजकल एक या छः पे ज़्यादातर कोशिश करते हैं।
छः के तो बहुत सुन रहा हूँ मैं, आप पहले भी प्रीवियस
छः नंबर तो बिल्कुल शुक्र का है ना, वीनस का है, पैसा है, लग्जरी है, तो बिल्कुल रहेगा ही रहेगा।
सारे नाम छः पे लेके जाओ, वही अभी चल रहा है।
नहीं, ऐसा नहीं है, सारे नाम नहीं, अगर एक आ, आपके पास ऑप्शन नहीं है तो आप कीजिए। हाँ, अभी समझ लीजिए कि आपकी वन और एट आपकी जो है, अगर हम देखेंगे कि भाई डेट ऑफ बर्थ में मूलांक एक है और आठ नंबर जो है आपका भाग्यांक, तब आप वहाँ पे कहीं ना कहीं आप फिर तीन ला सकते हैं, पाँच ला सकते हैं, पाँच लाएंगे तो दोनों को बैलेंस करने के काम आ जाता है। इस प्रकार से हम लोग कैलकुलेट करते हैं। तो न्यूमरोलॉजिस्ट जो होता है वो यही काम करता है कि भैया कौन सा इनके हिसाब से सूटेबल रहेगा, या सामने वाले को पूछना भैया क्या चाहिए लाइफ में, बैलेंस चाहिए, पाँच नंबर चाहिए या पैसा चाहिए, छः नंबर चाहिए, तो सामने वाले क्लाइंट के ऊपर है कि उनको क्या चाहिए।
जैसे मेरा नाम kamlesh barariya है तो फर्स्ट वाले नेम में होगा या सेकंड में, कैसे करते हैं, ये कैसे डिसाइड होता है?
नहीं नहीं नहीं, डिपेंड होता है। बहुत सारे लोग ऐसे करते हैं, जैसे कि मैंने अभी आपको बॉलीवुड के Ajay Devgn का दिया है, तो उन्होंने अजय में कुछ भी नहीं किया, हो सकता था वो डबल ए डाल देते थे, डबल जे डाल देते थे, उन्होंने देवगन में से एक अल्फ़ाबेट स्किप कर दिया, निकाल दिया। Suniel Shetty ने Suniel Shetty में कुछ भी नहीं किया, सुनील में उन्होंने एक एक्स्ट्रा ई ऐड कर दिया है। तो डिपेंड कि वो नंबर जो है, क्या मुझे कोई अल्फ़ाबेट ऐड करना पड़ेगा तो आपका जो अच्छा नंबर आता है, या मुझे कोई अल्फ़ाबेट निकालना पड़ेगा कि वो अच्छे नंबर के ऊपर आता है, वो आपकी डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से कैलकुलेट करना पड़ता है।
यानी स्पेसिफिकेशन नहीं है कि Suniel Shetty है तो शेट्टी को कुछ नहीं करना, सुनील प्रेफरेंस नाम पे ही ज़्यादा हो,
नहीं, ऐसा मैं मेरे हिसाब से मैं ज़्यादातर ये लोगों को रिकमेंड करता हूँ, अपने क्लाइंट को भी रिकमेंड करता हूँ कि आप अपने सरनेम के साथ पे छेड़छाड़ मत करो, क्योंकि सरनेम जो है आपके पूर्वजों का आशीर्वाद हम ज़्यादातर मानते हैं। आप और क्या हो जाता है कि आज मैंने अगर कुछ चेंज किया है तो मेरी, क्योंकि सरनेम है, आगे की जनरेशन में वो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आ सकता है कम ज़्यादा का। नाम में करते हैं तो नाम हमारे साथ ही रहता है और हमारे साथ ही ख़त्म हो जाता है, तो वो हमें ही बेनिफिट वो हिसाब से मिलता है। तो अगर समझ लीजिए कि किसी का, किसी के बच्चे का नाम में कोई प्रॉब्लम है तो उसमें चेंज कर दीजिए, सरनेम को छेड़ने की ज़रूरत नहीं।
यानी प्रेफरेंस नाम ही रहेगा। मेरा इसके लिए स्पेसिफिक पूछा मैंने,
बिल्कुल बिल्कुल, आपने जो आपने सवाल पूछा उसका जवाब आप ही ने दे दिया। बिल्कुल नाम ही इंपॉर्टेंट है, सरनेम को छेड़े नहीं तो अच्छा रहता है।
यानी लिखना पूरा नाम ही है, लेकिन
लिखना पूरा नाम ही है। अगर आपको लगता है कि पूरा नाम है, क्या हो जाता है हमारे पास में कोई आता है तो हम पूरा नाम लिखते हैं, उनके पिताजी का नाम लिखते हैं फिर भी नहीं मिलता, उनके पिताजी का फर्स्ट इनिशियल लिखते हैं फिर भी नहीं होता है, फिर हम क्या करते हैं, हम देखते हैं कि भैया फिर कोई अल्फ़ाबेट ऐड करें या निकाल दें, कोई हिसाब
यानी आखिरी ऑप्शन है, आखिरी ऑप्शन है एकदम,
बिल्कुल बिल्कुल, लास्ट ऑप्शन यही हो जाता है जो हमारे पास में पहले से ही है। जैसे कि आपका अगर हम पूरा नाम लेते हैं तो ठीक है, उसमें ही हो जाता तो वेल एंड गुड, नहीं तो पिताजी का नाम डालते हैं, पिताजी का नाम नहीं तो कम से कम फर्स्ट इनिशियल हमने डाल दिया, फिर भी नहीं होता तो फिर हमको फिर वो उसकी सर्जरी करनी पड़ती है। यानी आपके नाम में या तो कुछ ऐड कर दो या आपके अल्फ़ाबेट नाम में से अल्फ़ाबेट निकाल दीजिए।
यानी vibrations आपको जो चाहिए वो,
बिल्कुल, अल्फ़ाबेट की vibrations होती है, जैसे numbers की vibrations होती है, तो आपकी लाइफ में वो जो पर्टिकुलर नंबर है उसकी कहीं ना कहीं वाइब्रेशन आपकी लाइफ में आना शुरू हो जाएगा।
और ये इसके लिए कंसल्ट करके ही करना चाहिए।
देखिए क्या हो जाता है कि यूट्यूब पे अगर आप देखेंगे तो बहुत सारी चीज़ें, कच्चा पक्का ज्ञान मिलेगा, अल्टीमेटली वो चीज़ काम नहीं करेगी। मैं ये नहीं बोलूँगा कि अगर आप करोगे तो आपकी ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी या आपका नहीं, ऐसा काम नहीं होता है। हाँ, पर वो चीज़ काम नहीं करेगी, फिर आपको वो पर्टिकुलर साइंस से भरोसे ही उठ जाएगा, अरे ये चीज़ काम नहीं करती। कोई कंसल्टेंट के साथ में आप करते हैं, ऑल्दो आपका पैसा जाता है, पर लाइफ लॉन्ग वो चीज़ आपके लिए रहती है। वो आपको दूसरी चीज़ों में भी कंसल्ट करता है कि भाई आपने नाम का ये चेंज कर दिया है, आगे आप कोई एलिमेंट का इस्तेमाल कीजिए या कोई कलर का इस्तेमाल कीजिए, वो सारी चीज़ें भी इसमें ऐड हो जाती है।
तो numbers का और कलर्स का कुछ ये है अपना कनेक्शन,
कलर्स का भी कनेक्शन होता है, पर ज़्यादा इतना इन्फ्लुएंस नहीं करता कलर्स। अगर हम लोग पर्टिकुलर चीज़ों के लिए देखें, numbers का ज़्यादा पड़ता है। अगर हम लोग numerology में numbers ऐड करते हैं, एलिमेंट ऐड करते हैं, पर अल्टीमेटली वो नंबर का ही होता है इन्फ्लुएंस। अगर आप वो नंबर ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे तो आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। आप सोचेंगे कि मैं नंबर का इस्तेमाल कम करूँ और कलर का ज़्यादा करूँ तो नहीं, फिर तो वो कलर थेरेपी का पार्ट आ जाता है, आ, उसका इतना इफेक्ट नहीं होता।
और ये एलिमेंट जो है फाइव एलिमेंट, वो नंबर से कैसे,
एलिमेंट का भी अगर हम लोग देखेंगे फिर वो loshu grid का पार्ट आ जाता है। वो चाइनीज़ अगर हम लोग देखेंगे loshu grid का आ जाता है, उसमें फिर एलिमेंट्स होते हैं कि भाई अलग, जैसे हमारे पांच तत्व होते हैं, पंच तत्व हम जिसे बोलते हैं ना, जैसे कि पंच तत्व में देखें तो एयर है, वाटर है, फायर है, स्काई है, अर्थ एलिमेंट, ये पंच तत्व हो जाता है। तो उसका फिर कॉम्बिनेशन होता है। पर अगर हम लोग जो चाइल्ड numerology में अगर हम लोग देखते हैं, सिर्फ numerology में, तो उसमें एलिमेंट्स का इतना महत्व कंपैरेटिवली कम दिया जाता है। चाइनीज़ में loshu grid में उसको ज़्यादा दिया जाता है।
यानी दोनों अलग अलग स्कूल ऑफ थॉट्स
बिल्कुल बिल्कुल, अगर हम लोग देखेंगे आजकल आप देखेंगे numerology में loshu grid डाल देते हैं। loshu grid जो है वो fengshui का हिस्सा है। fengshui अगर हम देखेंगे तो जो वास्तु है, चाइनीज़ वास्तु का हम कैटेगरी में डाल सकते हैं, क्योंकि उसमें नंबर है तो लोगों ने अल्टीमेटली numerology में डाल दिया है, कनेक्ट कर लिया है, बाकी उसका स्पेसिफिक अस्तित्व नहीं है, लेना देना नहीं है, ऐसा सच नहीं है, मेरे हिसाब से नहीं है।
इसके साथ कनेक्ट कर दिया है, लेना देना कुछ नहीं है,
पर क्या हो जाता है कि लोगों ने क्योंकि नंबर, क्योंकि अगर हम लोग देखेंगे तो एक से लेकर नौ नंबर तक का हम जब कैलकुलेट करते हैं या हम लोग उसकी कैरेक्टर देखते हैं या उसकी स्पेशलिटी देखते हैं, तो जो हमारा chaldean numerology है उसमें अलग आ जाता है। फिर हम उसमें अगर देखेंगे loshu grid में तो उसमें कंपैरेटिवली अलग आ जाता है। तो दोनों का ज़्यादातर मेल नहीं खाती चीज़ों के ऊपर,
यानी कन्फ्यूजन बढ़ जाएगा,
बढ़ता ही है कन्फ्यूजन, ये चीज़ों में कन्फ्यूजन बढ़ता है। तो मैं तो ये बोलता हूँ बराबर बराबर
क्योंकि अगर तीन चार स्कूल ऑफ थॉट्स है तो हमें कौन सा एग्जैक्टली, जैसे मैंने आपको कंसल्ट किया तो मुझे कैसे पता चलेगा ये मेरे लिए वर्क कर रहा है?
नहीं, अलग अलग, जैसे मैंने कहा कंसल्टेंट के ऊपर हो जाता है कि वो कौन सा कंसल्टेंट है और वो कौन सा मेथड इस्तेमाल करता है। आप एज अ क्लाइंट हैं, आपको तो बस ये देखना है कि भैया मेरे लिए क्या बेनिफिशियल है, और आप उसी के पास जाओगे जिसके ऊपर आपको भरोसा हो या जिसने पहले रिजल्ट दिया हो।
तो आप उस, उसी के पास जाइए। किसी को numerology आती है तो आप उनके पास आंख बंद करके नहीं जा सकते हैं। आपको कहीं भी पहले का रिकॉर्ड, जैसे हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर के बारे में हम छानबीन करते हैं कि भैया इसका कुछ फ़ायदा है नहीं है, हम दूसरों से पूछते हैं। बिल्कुल वैसे ही आपको कंसल्टेंट के पास जाना चाहिए, रिव्यू लेके।
रिव्यू लेके।
बहुत ज़रूरी है रिव्यू लेके जाना, क्योंकि फिर क्योंकि हम पैसे इन्वेस्ट कर रहे हैं तो उसका रिजल्ट भी हमें आना चाहिए, वो हिसाब से।
तो सर इसमें अभी बहुत सारे आपने बताया दो, दो या तीन अलग अलग कंसेप्ट हैं, तो अभी मुझे कौन सा, जैसे मैं क्लाइंट हूँ आपके पास आया तो मुझे तो पता नहीं आप कैसे मुझे ये करके दे रहे हो, रेमेडी करके दे रहे हो, तो मुझे कैसे पता चलेगा कि हाँ ये, जैसे मेरा भी क्वेश्चन, मैंने अगला क्वेश्चन किया था कि मुझे तो पता नहीं है आप क्या सॉल्यूशन दे रहे हो, आपने बताया मैंने किया, बट उसका रिजल्ट नहीं आ रहा है, पॉजिटिव या नेगेटिव, वो कैसे पता चलेगा कि रिजल्ट आना स्टार्ट होगा, कितने दिन लगेंगे, क्या होगा, या कुछ नाम चेंज किया तो कितने दिन में मुझे इम्पैक्ट आ सकता है। जैसे आपने रेमेडी दिया, जैसे नाम चेंज कर दिया, तो मुझे कितने दिन में पता चलेगा कि दो महीना तीन महीना या ऐसा कुछ टाइम फ्रेम या कुछ,
बिल्कुल बिल्कुल। ज़्यादातर रेमेडी देखिए ऐसा हो जाता है कि कोई एकदम टाइम फ्रेम नहीं होता है, फिर भी मोटा मोटा हिसाब 21 दिन या एक महीना आप पकड़ के चलिए कोई भी रेमेडीज़ को रिजल्ट देने में। एक महीने में आपको कुछ ना कुछ का रिजल्ट आता है। एक महीना भी मैंने बहुत लंबा बोल दिया है। आप कोई भी रेमेडी जो पॉजिटिव है, आप अगर वो इस्तेमाल करते हो तो आपको विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स में उसका कुछ ना कुछ पॉजिटिव इम्पैक्ट आपको महसूस होना चाहिए। फिर भी जैसे बहुत बार ये भी मैं बोलता हूँ कि भैया आपके जो रेमेडीज़ है वो आपके कर्मों के हिसाब से भी रहते हैं कि भैया आपका कर्म खराब है और आप सोच रहे हैं कि भाई मैं रेमेडीज़ लगा लूँ और वो सब चीज़ें हो जाए, तो ऐसा नहीं होता है। आपके कर्म भी यहाँ पे इम्पैक्ट काम आते हैं। दूसरा, जैसे मैंने कहा ट्वेंटी फोर आवर्स मिनिमम हम देखें, max to max thirty days में आपको उसका रिजल्ट आना ही चाहिए और आता ही है।
यानी प्रॉपर कंसल्ट कर रहे हो
बिल्कुल प्रॉपर कंसल्ट कर रहे हो तो आपको उसका रिजल्ट आता ही है। ट्वेंटी फोर आवर्स मैं मिनिमम बोल रहा हूँ कि भाई आता है और ज़्यादातर आता ही है। किसी की भी आप करा लो, नहीं तो एक महीना तक तो आपको रुकना पड़ेगा, क्योंकि बहुत बार पेशेंस लेना पड़ता है। हमारे कर्म ही इतने डार्क रहते हैं, या हमारी, हम बोल सकते हैं कि हमारा टाइम इतना ख़राब रहता है, या हमारे ब्लॉकेजेस इतने रहते हैं, वो क्लीन होने में टाइम लगता है। तो इस प्रकार से कोई कोई चीज़ें चुटकी में हो जाती है और कोई कोई चीज़ों को टाइम लग जाता है।
कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें मूव होती है फास्ट और कोई कोई आगे पीछे हो जाती है।
ये देखिए, ये एनर्जी का काम है, ये हम बिल्कुल ऐसा प्रिडिक्ट नहीं कर सकते कि भाई बिल्कुल ही काम करेगी, है ना। आपकी इंसान की ज़िंदगी सब्जेक्टिव मैटर है। कोई कोई चीज़ होती है जिसकी किसी के ऊपर वो जल्दी काम कर लेती है, किसी किसी के ऊपर उसको समय लगता है। और जैसे मैंने कहा एनर्जी है, जो हम आ, ऐसे कुछ उसका कुछ मापदंड नहीं है कि भाई इतना एक किलो में दो किलो में आ, इस प्रकार से आती है, नहीं, ये आपके टाइम के ऊपर हो जाता है कि भाई कितना टाइम आपको लगता है, अल्टीमेटली your karmas.
Sir अभी एक और एक टॉपिक है जो मोबाइल numbers का अभी जो सेंसेशन चला हुआ है कि numbers बहुत इम्पैक्ट कर रहे हैं, जैसे बैंक अकाउंट नंबर ये होना चाहिए, ये नंबर ऐसे होना चाहिए, तो क्या एग्जैक्टली कैसे वर्क करता है, या मोबाइल नंबर भी इम्पैक्ट करता है?
बिल्कुल। देखिए numbers जितने भी होते हैं वो इम्पैक्ट करते हैं, पर ऐसा नहीं कि वो नंबर के कारण आपकी ज़िंदगी तबाह हो जाए, बर्बाद हो जाए। जैसे आजकल ये मार्केट में नया ट्रेंड चला है कि भाई मोबाइल numbers का बहुत इंपॉर्टेंट है, और वो ऐसे बताते हैं कि भाई अगर मोबाइल नंबर अगर आप नहीं लेते हैं बराबर तो आपकी ज़िंदगी में मतलब प्रॉब्लम हो जाएगी, ब्लॉकेज हो जाओगे या बर्बाद हो जाओगे। ऐसा नहीं होता है, ये मिथ है, ये लोगों ने डराने का काम किया है। Numerology में इतना पावर नहीं है कि वो आपकी लाइफ को एकदम से मतलब मतलब उसी के कारण ब्लॉकेजेस हैं, नहीं, आपके ब्लॉकेजेस निकालते हैं, है ना। मैंने खुद का अपना नाम जो है numerology के हिसाब से चेंज किया है, मेरी लाइफ में चेंजेस आए। पर अगर मैं बोलूँ कि भाई आपका मोबाइल नंबर ही है, नहीं भाई, मोबाइल नंबर अगर इंपॉर्टेंट है तो आपका आधार कार्ड भी इंपॉर्टेंट है, आपके फिर वो हिसाब से आपको देखना पड़ेगा। आपका पैन कार्ड का भी नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको भी आपको देखना पड़ेगा, क्योंकि कल को आपका मोबाइल नंबर कहीं और चले जाए, पर ये तो आपके साथ में लाइफ लॉन्ग रहेगा, है ना।
वो तो सरकार ने दिया हुआ है सर, उसमें तो
तो वो तो सरकार, तो फिर तो ऐसा हो जाता ना, बैंक अकाउंट है, बैंक अकाउंट हर कोई चेंज नहीं कर सकता। हाँ, अगर आप के आप करोड़पति हैं और आपका बैंक में अच्छी सेटिंग है तो आप जाके बोल सकते हो कि भैया मुझे ये नंबर के हिसाब से चाहिए। बाकी अगर कॉमन मैन रहेगा वो क्या करेगा? तो मोबाइल नंबर इतना ज़रूरी नहीं है। हाँ, आपको यही देखना है, जैसे मैंने कहा कि भाई आपके नाम के हिसाब से, डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से कौन सा नंबर आपको सूट करता है। तो आप एक सिंपल सी बात हो जाती कि मेरे हिसाब से जो अभी तक मैंने रेमेडी दी है कि आपके जो मोबाइल का लास्ट टू डिजिट्स इंपॉर्टेंट होता है, लास्ट टू डिजिट्स क्या है वो आपको कितने, आपके जो नाम Name Numerology के हिसाब से या आपकी डेट ऑफ बर्थ के साथ में कितना सिंक करता है, बस वही है और बाकी कुछ भी नहीं है। अल्टीमेटली अगर आप और जाना है तो फिर आप टोटल अपना मोबाइल नंबर का आप दे सकते हैं। जैसे कि मेरा जो मोबाइल नंबर है उसका जो डिजिट है 46 है, जो एक नंबर के ऊपर आ जाता है, जो Name Numerology में मेरा एक नंबर आ जाता है, और उसका टोटल भी करेंगे जब पूरे की पूरे दस डिजिट का टोटल करते हैं तो वो वापस से वन जीरो यानी टेन के ऊपर आ जाता है, अल्टीमेटली फोर्टी सिक्स के ऊपर आ जाता है। तो वो आप कर सकते हो कि आपके जो टू डिजिट्स हैं आखिरी के वो आप कर सकते हो, बाकी आप टोटल का आप कर सकते हो। बाकी के अगर आप वो दस के दस नंबर की बाल के खाल में जाओगे तो वो अल्टीमेटली कुछ होने नहीं वाला। उसमें भी लोगों ने डाल दिया कि भैया numbers का या नाम का प्रोनोलॉजी आ जाता है कि भैया आपका नाम का प्रोनाउंसिएशन है, तो वो सब चीज़ें और कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है। ऐसे में इंसान जिएगा कैसे? तो ये एक, लोग क्या हो जाता है, ये बड़ा मार्केट रैकेट है कि भाई नंबर अगर हम मोबाइल numerology के हिसाब से नंबर चाहिए तो लाखों में है ना, लोगों लाखों में लोग बेचते हैं। आज अगर मैं कंसल्ट करता हूँ कि भाई आपका मोबाइल नंबर ये होना चाहिए तो बोलेगा सर मैं कहाँ से लाऊं, ये तो है नहीं। हाँ, नहीं नहीं मेरे पास में अवेलेबल है, हमारे कोई पहचान वाला उसके पास अवेलेबल है, वो दस हज़ार मांग रहा है, पचास हज़ार मांग रहा है, लाख मांग रहा है, तो फिर आपको अल्टीमेटली देना पड़ेगा। ये ब्लैक मार्केटिंग चल रही है numbers के बारे में अगर हम लोग देखेंगे, स्पेशली मोबाइल numbers. तो मोबाइल नंबर आप सोचिए ना, आपकी लाइफ में सिर्फ एक मोबाइल नंबर है, क्योंकि आपका वो नंबर है तो इतना इंपैक्ट डालेगा कि आपकी ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी, आपको ब्लॉकेजेस आते हैं। नहीं, numbers अपने हिसाब से काम करते हैं, पर इतने भी काम नहीं करते हैं कि भाई आप मोबाइल नंबर ला लो तो आपकी मतलब बिल्कुल अंबानी बन जाएंगे आप, तो ऐसा नहीं।
बिजनेस तो करना ही पड़ेगा।
बिजनेस तो आपको करना तो करना ही पड़ेगा ना। ये आपको सपोर्टिंग चीज़ करते हैं, सपोर्ट। जैसे कि मैं एक उदाहरण देता हूँ कि हम, जैसे कि अगर मैं बॉडी बना रहा हूँ और मुझे अपनी मसल्स को एक्सपांड करना है, तो जो जिम का इंस्ट्रक्टर है बोलता है कि भाई प्रोटीन आप लीजिए। प्रोटीन लेने का मतलब ये नहीं कि मैं बस प्रोटीन ही लूँ, मुझे खाना खाना है और उसके साथ में सप्लीमेंट्री जो है वो प्रोटीन काम करती है, वो बूस्ट करने का काम करती है। तो numbers आपको बूस्ट करने का काम करते हैं। तो ऐसा तो है नहीं कि मैं प्रोटीन ही प्रोटीन खाऊं, मैं खाना नहीं खाऊं। वो मेन कोर्स खाना तो मुझे खाना पड़ेगा। प्रोटीन एक सपोर्ट करने का काम करता है, एक बूस्ट करने का काम करता है। उसी प्रकार numerology में जो हमारा मोबाइल नंबर होते हैं वो बूस्ट करने का काम करते हैं, पर वही दुनिया है या वही उसी कारण आपकी लाइफ में फंसी, ऐसा कुछ भी नहीं है। बड़े बड़े बिजनेसमैन है या सेलिब्रिटी है, उनका भी अगर आपको अगर मोबाइल नंबर मिल जाता है तो ऐसा कोई कॉम्बिनेशन नहीं है कि यार उनका ऐसा है, रैंडमली मिला है तो वो सपोर्ट करता है। बाकी ये मैं नहीं बोलूँगा कि भाई उसके कारण आपकी दुनिया बस ही है।
बट ये लोग जो कार के numbers लेते हैं स्पेसिफिकली, जैसे बॉलीवुड वाले हैं, शाहरुख खान का ही नाम लेते हैं हम, या फिर और भी बड़े बड़े स्टार हैं, तो वो लोग एक फिक्स नंबर के पीछे पड़े रहते हैं। जैसे शाहरुख खान का ज़ीरो ट्रिपल फाइव है, या किसी ने कुछ एक नंबर या ग्यारह नंबर की गाड़ियाँ लेते हैं, तो उसका रीज़न क्या होता है?
बिल्कुल सही सवाल है आपका। देखिए ऐसा होता है कि लोग, है ना, जैसे कि अगर किसी की, जैसे मैंने आपको कहा कि एक बार आपको मालूम पड़ गया कि आपके लिए नंबर लकी है, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है, है ना, वो हिसाब से। जैसे कि मैंने कहा कि अगर मेरे लिए मेरा जो डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से फोर और नाइन आता है और मैंने अपना नाम जो है वो अपना चेंज कर लिया, मेरा सचिन राय था, अब मैंने सचिन कुमार राय डाल दिया है, स्पेलिंग में आई के बदले डबल ई डाल दिया है, तो सचिन कुमार राय हो गया, मैंने वो डाल दिया तो एक नंबर के ऊपर आ गया। तो पहले मेरा चार नंबर के ऊपर था, एक नंबर तो मेरा वन फोर नाइन बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन मेरे लिए आ जाता है, क्योंकि एक नंबर जो है मुझे गाइडेंस देता है, मुझे बताता है मेरी दिशा कैसी है। मुझे पता चल गया कि भैया एक number is good for me, मैंने अपना नंबर के हिसाब से मैंने अपना मोबाइल नंबर डाल दिया है, आया सब, तो मैं आगे जो भी करूंगा मैं एक नंबर वाला के हिसाब से करूंगा। उसी प्रकार जो बॉलीवुड सेलिब्रिटीज़ होते हैं उन लोग जब कंसल्ट कराते हैं, जैसे कि Amitabh Bachchan होता है, Amitabh Bachchan अगर आप देखेंगे तो उनका दो नंबर उनके लिए लकी है, उनका उनकी जो गाड़ी होती है उनमें वन ज़ीरो वन ज़ीरो इस प्रकार से आता है। शाहरुख खान जो है उनका अगर हम लोग देखेंगे तो वो ट्रिपल फाइव उनके लिए बेस्ट माना जाता है। आप अगर देखेंगे जो धोनी है उनके लिए सेवन नंबर, वो ज़्यादातर सेवन नंबर की गाड़ी है, सेवन नंबर से रिलेटेड चीज़ें ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। सचिन तेंदुलकर है, नाइन नंबर या डबल नाइन नंबर वो इस्तेमाल करते हैं, तो अल्टीमेटली उनका जो है नाइन के ऊपर ही आ जाता है, उनका टेन के ऊपर भी आ जाता है। उसके अलावा आप अगर हम लोग दूसरे जो दूसरे बॉलीवुड सेलिब्रिटी हैं जैसे कि संजय दत्त हैं, उनकी जो गाड़ी का नंबर है फोर फाइव फोर फाइव आ जाता है, उनके लिए नाइन नंबर बहुत आ, हम बोल सकते हैं कि लकी आ जाता है। सलमान खान है, टू फाइव टू फाइव उनका नंबर आ जाता है। रणबीर कपूर है, उनका आठ नंबर आ जाता है, तो आठ नंबर उनकी गाड़ी का नंबर होता है। तो ये उन लोगों ने कंसल्ट किया है कि भाई उनकी डेट ऑफ बर्थ के साथ में, उनके नाम के साथ में कौन सा नंबर उनके लिए लकी है और वो इस्तेमाल करते हैं। तो ऑब्वियसली जब आपको पता चल जाता है कि भैया ये नंबर है, ये मेरे एनर्जी के साथ में सिंक कर रहा है, मुझे बूस्ट कर रहा है, तो आप वो नंबर इस्तेमाल कर सकते हैं बस।
यानी फेवरिंग कर सकते हैं, मैक्सिमाइज कर सकते हैं आप।
बिल्कुल सिंपल है। अगर आपको पता चल जाता है कि भैया मेरा एंटी नंबर नहीं है, ये नंबर मुझे सपोर्ट करता है, और जैसे मैंने आपको कहा, मैं वापस आपके माध्यम से जो देखने वाले उनको बता दूं कि वन थ्री फाइव सिक्स ये नौ नंबर में सबसे पावरफुल नंबर है। इनमें से अगर आप लेते हैं और अगर आपका इनमें से कोई एंटी नंबर नहीं होता, जैसे कि वन एट या थ्री सिक्स का नहीं होता है, तो आपके लिए नंबर अच्छे हैं वो हिसाब से।
सर आगे बढ़ते हैं numerology के हिसाब से, जैसे बहुत सारे कहानी और किस्से अभी जो चल रहे हैं मार्केट में कि numerology से ये सॉल्व होता है वो सॉल्व होता है, तो सिर्फ numerology अगर हम बात करें तो उससे पूरा सॉल्यूशन तो नहीं आना है, जिस इतना मुझे समझ में आ गया। तो numerology से हम अपने बिजनेस में या कैरियर में क्या बेनिफिट कर सकते हैं अपने numbers फेवर में करके, या जो numbers हैं मेरे पास ऑलरेडी मैं चेंज तो नहीं कर सकता हूँ, बर्थ डेट तो चेंज होनी नहीं है, तो उसके लिए क्या करना चाहिए, बिजनेस या कैरियर कैसे चूज़ करना चाहिए, कौन सा नंबर से?
बिल्कुल, अगर हम लोग देखेंगे करियर वाइज या बिजनेस वाइज, यानी बहुत लोगों को ये सवाल आता है और मेरे पास में बहुत सारे क्लाइंट भी आते हैं, ये लेके आते हैं कि सर मुझे कन्फ्यूजन है कि मैं क्या करूँ, मैं बिजनेस करूँ या जॉब करूँ। जब बिजनेस करते हैं तो ऐसा लगता है यार जॉब का अच्छा रहता है यार, पर फिक्स सैलरी मिलेगी, और जब जॉब करते हैं तो ऐसा लगता है यार आज़ादी मिलेगी, बिजनेस कर लेते हैं, अपने हिसाब से काम करेंगे। देखिए एक सिंपल सी बात है, जैसे मैं आपको अभी बताऊंगा नंबर के बारे में कि भाई कौन सा नंबर में एबिलिटी होती है बिजनेस की अच्छी और किसी किसी में एबिलिटी कम होती है। इसका ये मतलब नहीं कि वो जो पर्टिकुलर नंबर वाला है वो बिजनेस नहीं कर सकता, पर उसको स्ट्रगल करना पड़ेगा, उसके लाइफ के थपेड़े खाने पड़ेंगे, उसको सीखना पड़ेगा, उसके बाद में वो परफेक्ट बनेगा। जैसे एक नंबर है, एक नंबर आप पूछेंगे कि भाई जॉब में जाएगा या बिजनेस में जाएगा, बिजनेस में जाएंगे तो बहुत अच्छी बात है, जॉब करेंगे तो भी अच्छा है, पर वो डोमिनेट करेंगे जॉब में। तो अगर आप बोलेंगे कि दोनों में से बिजनेस या जॉब, तो मैं एक नंबर को बोलूँगा कि भाई बिजनेस में जाएंगे तो बहुत अच्छी बात है, जॉब पे भी करेंगे तो अच्छी पोस्ट पे रहेंगे। दो नंबर आ जाते हैं, दो नंबर अगर हम लोग देखेंगे, ये अगर जॉब करेंगे तो इनके लिए अच्छा है, बिजनेस के लिए इतने श्रूड नहीं है। यहाँ बोल सकते हैं कि यार सॉफ्ट हार्टेड होते हैं, तो जैसे हम बोलते हैं रिकवरी के लिए, ये सारी चीज़ों के लिए नहीं हो पाता है। तो अगर दो नंबर वाले जॉब करेंगे तो उनके लिए अच्छा है। तीन नंबर वाले अगर हम लोग देखेंगे तो ये वैसे जॉब भी अच्छा कर सकते हैं, बिजनेस भी अच्छा कर सकते हैं, पर अगेन जॉब अच्छा कर सकते हैं, बिजनेस के लिए अगर हम लोग देखेंगे तो फाइनेंस जो है वो इन लोगों के लिए इतना हम बोल सकते हैं कि बहुत डिफिकल्ट हो जाता है मैनेज करना। तो तीन नंबर वाले अगर जॉब करेंगे तो अच्छी बात है, बिजनेस अगर पार्ट टाइम करते हैं तो वेल एंड गुड है, पर जैसे मैंने कहा जॉब के लिए बहुत अच्छा सूटेबल है। चार नंबर अगर हम देखेंगे तो बिजनेस करेंगे तो बहुत अच्छा करेंगे, जॉब के लिए भी ये ठीक है, पर बिजनेस इनके लिए बहुत अच्छा रहेगा क्योंकि sky the limit, creative field में करेंगे तो इनके लिए बहुत अच्छी, अगर हम बोलेंगे।
सर मीडिया के लिए मैं मेरा भी पूछ लेता हूँ ना सर अभी।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, IT field से अगर कोई भी करता है तो बहुत अच्छी बात है। जैसे चार नंबर हम बोल सकते हैं कि भाई rahu होता है और IT field जो होती है तो वो रहती है पर दिखती नहीं है, तो इसके लिए तो बिजनेस चार नंबर वालों के लिए अच्छा रहेगा क्योंकि चार नंबर डोमिनेटिंग नेचर आ जाता है, जैसे एक नंबर आ जाता है। पाँच नंबर वाले न्यूट्रल हैं, अगर दोनों करेंगे तो अच्छा है, उनको बिजनेस भी अच्छा रहेगा, जॉब भी अच्छा रहेगा। पाँच नंबर जैसे मैंने इससे पहले भी कहा कि बैलेंसिंग है, तो कोई दिक्कत नहीं होता, वो जॉब करें या बिजनेस करें उनके लिए बहुत अच्छा होता है। छः नंबर वाला अगेन अगर ये बिजनेस करते हैं तो इनके लिए अच्छा होता है, बिजनेस किसके लिए, और ये ज़्यादातर अगर लग्जरियस प्रोडक्ट से रिलेटेड बिजनेस करें तो वेल एंड गुड इनके लिए। बाकी जॉब करेंगे तो भी ठीक ठीक है, पर बिजनेस इनके लिए अच्छा है। सात नंबर वाले जॉब ही करेंगे तो अच्छा है, क्योंकि बिजनेस के लिए जैसे मैंने कहा कि थोड़ा थोड़ा मैनिपुलेशन होता है, आ, उसके अलावा अगर हम लोग देखेंगे थोड़ा श्रूड होना पड़ता है, रिकवरी के लिए हमें जो थोड़ा स्ट्रिक्ट होना पड़ता है, आ, तो वो सब सात नंबर वालों के लिए ज़्यादातर नहीं होता है। तो सात नंबर वाले जॉब करेंगे अच्छा जॉब कर सकते हैं। आठ नंबर अगेन बिजनेस करेंगे तो इनके लिए बहुत अच्छा होता है, क्योंकि आठ नंबर हम पैसे से रिलेटेड, रूल्स एंड रेगुलेशन से रिलेटेड बहुत अच्छा फॉलो करते हैं। आठ नंबर जॉब भी करेंगे तो अच्छा, पर आठ नंबर अगर बिजनेस ठीक है। नौ नंबर अगर हम लोग देखेंगे, ये अगर ये जॉब करेंगे तो बहुत अच्छा, मतलब आपको कोई सबॉर्डिनेट चाहिए या अगर आप अपने अंडर में किसी को रखना चाहते हैं तो नौ नंबर बहुत अच्छा आपको अच्छा परफॉर्म करके दे देंगे कंपैरेटिव, पर बिजनेस के लिए ये इतना ठीक नहीं है।
जैसे मैंने आपको कहा कि ये जो numbers के बारे में मैंने बिजनेस और जॉब के लिए बोला, इसका ये मतलब नहीं कि भैया आपने डाल दिया कि दो नंबर वाले बिजनेस नहीं कर सकते, नहीं कर सकते हैं, पर जो एक नंबर वाला कर सकते हैं या जो दूसरे नंबर मैंने आपको बताया बिजनेस के लिए कर सकते हैं, उनको वो चीज़ अचीव करने में इतनी मेहनत नहीं लगेगी, उनको सीखने समझने में इतनी मेहनत नहीं लगेगी कंपेयर टू दूसरे नंबर जो जिनके लिए मैंने जॉब के लिए बोला है, क्योंकि सॉफ्ट कॉर्नर होता है, रिकवरी कर नहीं पाते हैं, दूसरों से एकदम शुरुली बात नहीं कर सकते हैं, वैसा सोच नहीं सकते हैं, इसके लिए नहीं तो अगर हम देखेंगे तो हर नंबर हर चीज़ कर सकता है। पर हाँ, कहीं ना कहीं अगर हम देखेंगे तो जो बिज़नेस है, जैसे मैंने बताया एक नंबर आ जाता है, थोड़ा तीन नंबर आ जाता है, चार नंबर आ जाता है, पाँच नंबर आ जाता है, छः नंबर आ जाता है, आठ नंबर आ जाता है, ये बिज़नेस कहीं ना कहीं अच्छे कर सकते हैं। बाकी जो है जॉब करेंगे तो उनके लिए सूटेबल रहेगा।
सर आगे बढ़ते हैं, Numerology में फ्यूचर प्रोडक्शन हो सकता है?
Numerology में फ्यूचर प्रेडिक्शन लगभग बहुत डिफिकल्ट होता है, क्योंकि Numerology जो है आपकी करंट सिचुएशन के बारे में उसको इंप्रूव कैसे कर सकते हैं उसके बारे में बताता है। फ्यूचर प्रेडिक्शन में वो थोड़ी बहुत आपको प्रेडिक्ट कर सकता है कि भाई आपके जो आने वाला नंबर है आपके फेवर में है या नहीं है, एंटी तो नहीं है, वो हिसाब से आपको प्रेडिक्ट करेगा कि भाई आने वाला समय है आपके लिए कितना अच्छा रहेगा या कितना खराब रहेगा। पर हम जो सटीक प्रिडिक्शन बोल सकते हैं वो Numerology में नहीं हो सकता है। आजकल अगर आपने मार्केट में देखा होगा तो जितने भी लोग Numerology से प्रेडिक्ट करते हैं, क्लेम करते हैं कि हम लोग Numerology से प्रेडिक्ट करते हैं, वो कहीं ना कहीं झूठ बोलते हैं, क्योंकि Numerology से हाँ जो भी है उन लोग एस्ट्रोलॉजी से प्रिडिक्शन करते हैं। तो जितने भी बड़े-बड़े जो न्यूमरोलॉजिस्ट अपने आप को कहते हैं उन लोगों को एस्ट्रोलॉजी भी आती है, तो उन लोग एस्ट्रोलॉजी और Numerology को कंबाइन करते हैं। उन लोग Name Numerology के हिसाब से नाम बदलते हैं, पर रेमेडीज़ हैं या प्रिडिक्शन है वो कहीं ना कहीं एस्ट्रोलॉजी से करते हैं। तो Numerology की एक हम बोल सकते हैं कि एक लिमिटेशन है कि वो एकदम सटीक प्रिडिक्शन नहीं कर सकता, प्रिडिक्शन कर सकता है, जैसे मैंने कहा कि भाई आपके नंबर फेवरेबल है नहीं है, पर अगर आपको प्रिडिक्शन चाहिए तो एस्ट्रोलॉजी ही आपको प्रिडिक्ट जो है प्रिडिक्शन दे सकता है। तो जो भी न्यूमरोलॉजिस्ट हैं उनको Numerology आती है, एस्ट्रोलॉजी आती है और वो प्रिडिक्ट करते हैं, पर Numerology के बेसिस के ऊपर आप फ्यूचर प्रेडिक्शन सटीकली नहीं कर सकते हैं।
यानी फ्यूचर के इम्पैक्ट्स और लाइफ इवेंट, ये लोग जो क्लेम करते हैं कि हम लोग ये इम्पैक्ट, जैसे कि ये
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, वो सब आपको एस्ट्रोलॉजी, बिल्कुल एस्ट्रोलॉजी नहीं, वो, वो कहीं ना कहीं बताना नहीं चाहते हैं। उन लोग यही बताना चाहते हैं कि भाई, क्योंकि क्या हो जाता है एस्ट्रोलॉजी अगर बोलते हैं तो ऐसा लगता है ज्योतिष चाहिए तो, पर Numerology बताते हैं तो ऐसा लगता है यार नया न्यूमरोलॉजिस्ट एकदम लेटेस्ट हॉट केक है, तो इसके लिए पर वो अपनी आइडेंटिटी छुपाते हैं। एक्चुअली वो जो होते हैं Numerology उनको आता है, एस्ट्रोलॉजी भी आता है, और प्रेडिक्शन, प्रेडिक्शन जो भी है, जो भी प्रेडिक्शन है, कोई बोलता है कि मैं Numerology में प्रेडिक्शन करता हूँ, वो कहीं ना कहीं एस्ट्रोलॉजी का पार्ट लेके ही करता है। Numerology में ऐसा कुछ प्रेडिक्शन टाइप नहीं है। जैसे मैंने कहा बस आपका फेवरेबल ईयर है नहीं है, वो आपका फेवरेबल जो भी नंबर है, आपकी डेट ऑफ बर्थ है, उसके हिसाब से बता देगा कि भैया अगले साल जो है आपके लिए फेवरेबल है या नहीं है। जैसे कि उदाहरण के तौर पे एक नंबर आ जाता है और ये साल चल रहा है 2024, आठ नंबर, तो ज़्यादातर बोलेंगे भैया एक नंबर वाले के लिए आठ नंबर अच्छा नहीं है। तो आप कोई भी चीज़ है जो हम अनवांटेड रिस्क नहीं लें, अनवांटेड चीज़ें नहीं करेंगे तो आपके लिए अच्छा है। यही सिंपल चीज़ होती है, बाकी और कुछ भी नहीं।
यानी 2024 में अगर देखा जाए तो शनि का साल है आठ नंबर के हिसाब से, तो यानी ये जो numbers का बताया उसके कहीं ना कहीं इम्पैक्ट करेगा।
बिल्कुल बिल्कुल हाँ, एंटी नंबर है ना, एक और आठ जो है एंटी नंबर आ जाता है, तो आठ नंबर का साल है तो आठ नंबर कहीं ना कहीं सैटर्न का आ जाता है, तो एक नंबर वालों के लिए कहीं ना कहीं ज़्यादा सूटेबल नहीं है।
तो फेवरेबल किसके किसके लिए?
फेवरेबल अगर हम लोग देखेंगे बाकी सारे numbers के लिए कहीं ना कहीं फेवरेबल आ जाते हैं। अब जैसे कि वो फिर हम लोगों का कॉम्बिनेशन का एक अलग ही पार्ट आ जाता है कि भाई कौन सा नंबर के साथ में कौन सा कॉम्बिनेशन आ जाता है। पर सिर्फ मैं अगर एंटी नंबर के हिसाब से देखूंगा तो एक और आठ ये साल में एक नंबर वालों के लिए कहीं ना कहीं आठ नंबर जो है थोड़ा सर का दर्द रहेगा। अच्छा, इसका मतलब नहीं कि वो बिल्कुल ही बर्बाद हो जाएंगे या करियर नहीं, कहने का मतलब है जो ग्रोथ उनकी हो रही है वो ग्रोथ थोड़ी स्लो होगी कंपैरेटिवली।
तो इसका मतलब ये है कि एक, एक नंबर वाले को दिमाग शांत रख के स्लो एंड स्टडी चलते रहे।
बिल्कुल बिल्कुल एग्जैक्टली, बिल्कुल आपने जो कहा है बिल्कुल सही बात है। स्लो एंड स्टडी एक नंबर वालों को ये साल करना है, क्योंकि एक नंबर वाले जो है स्पीड में चलते हैं और लीडर हैं, एटीट्यूड होता है थोड़ा ये चीज़ों में कि भाई ईगो है, मैं सब चीज़ें कर सकता हूँ, पर आठ नंबर जो उनको वो करने नहीं देगा। जितना वो उनमें एटीट्यूड रहेगा, एग्रेशन रहेगा, उतना ही वो कहीं ना कहीं अपनी लाइफ में ये साल पीछे जाएंगे। जो एक नंबर वाले हैं वो सोच समझ के स्लोली एंड स्टडीली अगर जो भी डिसीजन लेते हैं उनके लिए साल बहुत अच्छा रहेगा।
तो सर 2024 ऑलरेडी दो तीन महीने तो चले गए हैं, बाकी बचे हैं सात आठ महीने, तो उसमें कुछ जो बिजनेस करना चाहिए जिसमें आप पैसा कमा सकते हैं, बाकी के numbers, ऐसा कुछ आप देना चाहे कोई टिप्स तो।
बिल्कुल, ये 2008 जो है आठ नंबर यानी शनि का है, और 2024 सब लोगों के लिए ये है कि इलेक्शन का है। तो ये साल देखिए जो जो लोग एसी ऑफिस में बैठे रहते हैं, जैसे हमारे पॉलिटिशियंस हैं, वैसे भागा दौड़ी भी करते हैं, ये जितने भी कार्यकर्ता हैं वो सब भागा दौड़ी में लगे हैं। आठ नंबर जैसे मैंने कहा कि भाई स्ट्रगल का है, हार्ड वर्क का है, तो सबसे हार्ड वर्क कराएगा। 2024 सबके लिए हार्ड वर्किंग है, और जो 2024 में हार्ड वर्क नहीं कर रहा है तो कहीं ना कहीं उसके लिए प्रॉब्लम होगा। उदाहरण के तौर पे चलिए एक रेमेडी मैं आपको दे देता हूँ। अब आप क्योंकि आठ नंबर जो है हार्ड वर्क का है, मेहनत कराता है, और जितनी मेहनत अगर आप 2024 में करोगे आपको उसका अच्छा रिजल्ट जो है वो कहीं ना कहीं 2025 में मिलेगा। तो ये साल आपको मेहनत करना है। अब समझ लीजिए आप बोलेंगे सर मैं तो काम करता हूँ, मेहनत करता हूँ, पर मैं ऑफिस में बैठ के करता हूँ, इसी ऑफिस में, तो जो भी मैं ये साल जो है फिजिकल आपको एक्टिविटी ज़्यादा करना है तो आपके लिए अच्छा रहेगा। तो फिजिकल एक्टिविटी जैसे कि आप एसी ऑफिस में बैठे हैं तो एक काम कीजिए, आपको पसीना निकालना है तो आप सीढ़ी जो है सीढ़ी चला चढ़ा उतरा कीजिए, थोड़ा वॉकिंग के लिए जाइए, कोशिश कीजिए कि आपके शरीर से थोड़ा पसीना बहे। तो आपके शरीर से पसीना बहेगा तो ऑटोमेटिकली वो क्या कहीं ना कहीं सैटर्न को रिप्रेजेंट करता है मेहनत, तो ये हार्ड वर्क में आ जाता है। जैसे मैंने कहा ना मेरा टेबल पे बैठने का ऑफिस है इसी में, अब सर मैं कहाँ से मेहनत, मैं तो मेहनत कर रहा हूँ पर दिमाग से मेहनत कर रहा हूँ, पर ये साल फिजिकल मेहनत करने का ज़्यादा है। तो आपको चाहिए कि जो भी है ना मेहनत कीजिए, यानी पसीना बाहर बहाइए, आप भले ही जिम में जाइए, वॉक कीजिए, सीढ़ी उतरिए चढ़िए, तो कहीं ना कहीं आपको उसका रिजल्ट मिलेगा। तो आप भले दिमाग से काम कर रहे हो पर फिजिकली करोगे तो कहीं ना कहीं आपको उसका रिजल्ट जो है अच्छा मिलेगा।
सर आपका कितना एक्सपीरियंस हो गया ये numerology करते हुए?
ये फील्ड में अगर हम लोग देखेंगे तो करीब करीब चौदह साल हम लोगों को हो गए हैं। चौदह साल से हम लोग यही फील्ड में लगे हैं, वास्तु है, numerology है, ये सारी चीज़ों में फोर्टीन ईयर्स।
सर कुछ एक्सपीरियंस शेयर करने जैसा कुछ?
ये बहुत सारे एक्सपीरियंस है। अगर हम लोग numerology के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो numerology में हम लोगों ने बहुत सारे लोगों के numbers चेंज किए, नाम चेंज किए। Numbers in the sense date of birth, जैसे एक एग्जांपल मैं आपको देता हूँ, एक लेडी आई थी, आ, उनका नाम देना अच्छा नहीं रहेगा, उनकी जो डेट ऑफ बर्थ थी वो आठ थी, तो ये है आठ नंबर है, पर जैसे कि हमने मूलांक आठ है, पर उनका भाग्यांक भी आठ था, तो बहुत ही बड़ा कॉम्प्लिकेशन था उनकी लाइफ में। सिंगल मदर थी, बहुत स्ट्रगल कर रही थी अपनी लाइफ में। उन्होंने बहुत सारी रेमेडीज भी दूसरों के पास से, एस्ट्रोलॉजर के पास से अंगूठी अंगूठी पहनी। जब मेरे पास में आई तो फिर ये कि सर बताइए मैं क्या करूँ, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा, मैं आगे बढ़ ही नहीं पा रही हूँ। फिर उनका जब Numerology के हिसाब से फिर उनका नाम जो है, क्योंकि आठ आ जाता है, आठ आ जाता है, अब हम किसके ऊपर करें, तो उनसे ये पूछा था कि भैया आपको क्या करना है। अब हम क्लाइंट से पूछते हैं, मेरे पास में उनके लिए दो ऑप्शन था, एक ऑप्शन तो मैं दे नहीं सकता था एक नंबर का, क्योंकि आठ नंबर था उनका, ठीक है, तीन उनकी ज़रूरत नहीं थी उनके पास में, क्योंकि वो सिंगल मदर थी और कहीं ना कहीं उनके सर्वाइवल के लिए प्रॉब्लम था। तो उनको ही मैंने पूछा था कि सर मैं मैंने उनसे पूछा कौन सा नंबर क्या चाहिए आपको लाइफ में, बैलेंस चाहिए, क्योंकि सिंगल मॉम थी, डिवोर्सी थी, तो उनके लिए बड़ा प्रॉब्लम था। तो मैंने कहा पाँच नंबर आपके लिए रहेगा बराबर, तो बोला नहीं सर मुझे पाँच नंबर नहीं चाहिए। तो मैंने कहा कि लाइफ में बैलेंस आएगा आपके, तो उन्होंने बोला सर मुझे बैलेंस नहीं चाहिए, मुझे फ़िलहाल पैसा चाहिए। तो मैंने उनका जो नाम जो है वो छः नंबर के ऊपर लाया है। आप मानेंगे नहीं, within a month within a month कहीं ना कहीं उनके हम बोल सकते हैं कि ब्लॉकेज जो है वो दूर हो गए थे। मैं ये नहीं बोलूँगा कि वो बिल्कुल रातों रात करोड़पति बन गई थी, नहीं, पर उनकी लाइफ में इनकम आना कहीं ना कहीं शुरू हो गई थी। वो कहीं जॉब करती थी, पार्ट टाइम जॉब करती थी, उनको जॉब अच्छा मिला और आप मानेंगे नहीं, मोटा हिसाब दो साल में उन्होंने वो जॉब छोड़ के अपना बिजनेस कहीं ना कहीं स्टार्ट कर लिया। तो इतना फ़र्क पड़ जाता है। मतलब मैं ये नहीं बोलूँगा कि बिल्कुल आप एकदम रातों रात अमीर बनेंगे, हाँ, पर आपकी लाइफ में जो भी ब्लॉकेजेस हैं वो कहीं ना कहीं दूर हो जाते हैं। उनकी लाइफ में ब्लॉकेजेस दूर हो गए, फाइनेंशियली कहीं ना कहीं आज वो इंडिपेंडेंट है। मैं ये नहीं बोलूँगा कि भाई करोड़पति है, पर कहीं ना कहीं जो पहले से कल के मुकाबले आप आज अच्छे हो, Zero to one पे आ गए, वो धीरे धीरे आगे आपकी बढ़ती जाएगी, पर आप कम से कम वो स्टेज पे तो पहुंच गए।
Zero to one.
उसके अलावा एक और एक एग्जाम्पल है कि लेडी आई थी, उनकी उनका जो अगर हम लोग डेट ऑफ बर्थ फिर से इनका आठ था, इनका और जो नंबर था एक था, वन था, ये भी बड़ा ऑड कॉम्बिनेशन आ जाता है। तो उनसे जब पूछा गया था तो उन्होंने भी बोला था, मैंने पूछा था कि भाई क्या नंबर, अगेन एक नंबर नहीं दे सकते थे, तो उनको बोला था कि कौन सा नंबर, तो उन्होंने बोला सर मेरे और उनकी लाइफ में प्रॉब्लम ये था कि उनके पास में पैसा था, पर उनकी लाइफ में स्ट्रगल ये था कि उनके हस्बैंड से रिलेटेड प्रॉब्लम थे, घर में क्लैशेस थे। तो उनके लिए फिर अब कौन सा नंबर सूटेबल है। अब वापस से आप देखिए वन थ्री फाइव सिक्स मैंने जैसे आपको बताया था, वन आ नहीं सकता, थ्री नॉलेजेबल है, उनको नॉलेज की ज़रूरत नहीं है, पैसा तो उनके पास पहले से ही था, फिर बचा क्या पाँच नंबर। पाँच नंबर जो है वो कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में बैलेंस लाने का काम करता है, उथल पुथल। तो हमको बहुत बार लगता है ये छः नंबर बहुत ज़रूरी है, हर किसी के लिए छः नंबर ज़रूरी नहीं, पैसे के अलावा मन की शांति चाहिए, रिलेशनशिप इंप्रूवमेंट चाहिए। तो पाँच नंबर डालने के बाद में आप मानेंगे नहीं, अगेन थर्टी डेज का मैं ज़्यादातर लोगों को बोलता हूँ भाई थर्टी डेज आपको मैक्स टू मैक्स लगते हैं, नहीं तो ट्वेंटी फोर आवर्स में आपको रिजल्ट आता है। उनको कहीं ना कहीं रिजल्ट आना शुरू हो गए। थोड़ा हस्बैंड का एक्सटर्नल अफेयर था वो धीरे धीरे बंद हो गया और विद इन सिक्स मंथ कहीं ना कहीं वो बिल्कुल फैमिली मैन जो है बिल्कुल बन गया। यानी कि कहने का मतलब ये है कि ऐसे कोई जादू टोना वाली बात नहीं है, पर कहीं ना कहीं लाइफ में बैलेंस। अब यहाँ पे आठ नंबर और एक नंबर था तो कहीं ना कहीं वो फीमेल में भी प्रॉब्लम था कि भैया वो रिलेशनशिप से रिलेटेड ज़्यादा है ना, डोमिनेटिंग आ जाता है ना। आप सोचिए ना, आठ नंबर है वो भी डोमिनेटिंग आ जाता है, सैटर्न का है, एक नंबर है वो भी डोमिनेटिंग है, तो उसको बैलेंस कौन सा नंबर करेगा, तो पाँच नंबर। तो कहीं ना कहीं पाँच नंबर <laughs> उनका जो नेम बस नाम में बदली गया, ऑटोमेटिकली चेंजेस आ गए। तो Numerology में अगर हम थोड़ा भी चेंज करते हैं तो बहुत फर्क हो जाता है। ज़रूरी नहीं कि हम सब कुछ चेंज करेंगे तो ऑटोमेटिकली होगा, नहीं, आप थोड़ा नाम में बदलाव कर लेते हैं क्योंकि आपकी डेट ऑफ बर्थ सपोर्ट नहीं करती। तो यहाँ पे आप अगर अपना नाम थोड़ा सा बदल देते हैं आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से, तो कहीं ना कहीं लाइफ में बड़ा हम बोल सकते हैं कि बदलाव आने के चांसेस बढ़ जाते हैं।
यानी प्रॉब्लम है तो सॉल्यूशन करो, अगर ज़रूरत नहीं है तो फिर
ज़रूरत नहीं है तो फिर आप चेंजेस करने की ज़रूरत। देखो क्या हो जाता है, मैं हमेशा एक ही चीज़ बोलता हूँ कि एवरीथिंग इज़ एनर्जी. जैसे कि हम बोलते हैं कि भाई नंबर की vibrations होती है, एनर्जी होती है। अगर आपके पास में पहले से ही नंबर है, डेबिट क्रेडिट, अपने आप ही वो एनर्जी संभाल लीजिए। जैसे हमारा शरीर है, है ना, हम जब तक हमको वो परेशान नहीं करता है, बीमारी तब तक नहीं होती, नहीं तो वो उल्टा सीधा सब मैनेज कर लेता है। जब शरीर से भी नहीं बनता तो वो रिजल्ट देता है कि भैया मैं बीमार पड़ रहा हूँ, सर में दर्द है या पेट खराब हो गया। जब तक आप खाते रहोगे, जब तक वो झेलेगा तब तक पेट आपका ठीक रहेगा। जब वो आप एक्सेस में चले जाएगा तो कहीं ना कहीं आपको पेट से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी। सेम ये भी होता है कि जब आपका सब ठीक चल रहा है तो फिर आपको ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है।
सर कैसा लगा पॉडकास्ट में? फर्स्ट पॉडकास्ट अपना शूट हुआ तो कैसा रहा एक्सपीरियंस?
तो कमलेश भाई, आपके पॉडकास्ट में बुलाने के लिए धन्यवाद, थैंक यू. मुझे बहुत अच्छा लगा और आपने जो जो सवाल पूछे उसका बहुत अच्छे से, मतलब ऐसे ऐसे सवाल पूछे जो लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आपने मुझे बुलाया, इसके लिए धन्य, थैंक यू, धन्यवाद।
सर वापस कुछ ना कुछ नया पॉडकास्ट करना पड़ेगा, क्योंकि आप seventy I think eighty courses कुछ आप।
हाँ, हमारा जो प्लेटफॉर्म है Vasturai डॉट कॉम है, वहाँ पे हम लोगों के मोर देन 80 प्लस कोर्सेज चलते हैं, छोटे से बड़े, वास्तु, Numerology, टैरो, ऐसे बहुत सारे मॉडलिटीज़ हैं occult फील्ड से रिलेटेड। तो मॉडलिटीज़ और हम हमारे जो कोर्सेज हैं वो रेगुलर बेसिस के ऊपर चलते रहते हैं। तो बिल्कुल आप कोई मॉडलिटीज़ के लिए बुला लेना, आ जाएंगे।
यस सर, क्योंकि स्टूडेंट्स को आप जैसा टीचर की बहुत ज़रूरत है आज के समय में।
थैंक यू.
जो मिसकंसेप्शंस है वो बहुत हटाना ज़रूरी है।
बिल्कुल सही बात है,
तो आई थिंक मेरे भी मिसकंसेप्शन बहुत सारे दूर हुए हैं और मैं सारी डिटेल्स डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
और मुझे भी बहुत मज़ा आया, क्योंकि मेरे भी बहुत सारे माइंड थे जो मैं कंफ्यूजन में था, मुझे भी बहुत क्लियरिटी आ गई नंबर से।
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you sir. Thank you दोस्तों यहाँ तक बने रहने के लिए, और लाइक सब्सक्राइब और कमेंट करके ज़रूर जाए, और सबसे इम्पोर्टेंट शेयर करना ना भूले, क्योंकि आपका शेयर ही हमारे चैनल की ग्रोथ में हेल्प करेगा। Thank you.